जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और अभी हम daroga का जो एग्जाम होने वाला है bihar daroga, उसमें eduteria का बुक वॉल्यूम 2 आया है, तो इसका जो question सेट है प्रैक्टिस सेट वो कंप्लीट करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, कुल 100 question होता है और वही 200 मार्क का होता है, 2 आवर होता है आपके लिए। और ये सेट मुझे काफ़ी बहुत अच्छा लगा, इसका question कलेक्शन जो है ना बहुत अच्छा था, तो इसको ध्यान से देखिएगा और कितना स्कोर कर पाते हैं आप ये भी जरूर बताइएगा। पहला प्रश्न है, सार्वजनिक पद का अधिकार कौन सा अधिकार है? सार्वजनिक पद का अधिकार ये है नागरिक अधिकार, ये है नागरिक अधिकार, ये आता है अनुच्छेद 16 में, अनुच्छेद 16, क्योंकि ये होता है समानता के अधिकार के अंतर्गत। विदेश भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? प्रश्न को रिपीट करते हैं, विदेश भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला है, नाम याद रखिएगा, ओम बिरला। question नंबर 3, निम्नलिखित में से किसे संसद सदस्य ना होते हुए भी संसद को संबोधित करने का अधिकार होता है? तो यह भारत के अटॉर्नी जनरल, ये 76 में आता है, अनुच्छेद 76 अटॉर्नी जनरल। ये संसद का सदस्य तो नहीं होते पर संबोधन कर सकते हैं, लेकिन जो बहुमत होता है वो नहीं दे सकते, बहुमत नहीं देंगे। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर ये 29 अगस्त 1947 में प्रारूप समिति बनकर तैयार हुआ था, जिसमें कुल 7 सदस्य थे। उसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? भीमराव अंबेडकर। हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य स्थित धर्म चक्र का रंग कैसा होता है? धर्म चक्र का रंग होता है गहरा नीला, गहरा नीला, और इसमें 24 तिलियां होती है, जो 24 घंटा होता है उसको वो रिप्रेजेंट करता है। भारत में कुल कितने क्षेत्रीय परिषद हैं? भारत में कुल कितने क्षेत्रीय परिषद हैं? तो यह है पाँच, पाँच। ये क्षेत्रीय परिषद जो है इसका गठन कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा, राष्ट्रपति, और इसके अध्यक्ष होते हैं गृह मंत्री। संविधान के किस अनुच्छेद में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने की बात की गई है? जो मदर टंग होता है उसमें प्राइमरी एजुकेशन दिया जाएगा। यह है अनुच्छेद 350 का ए, अनुच्छेद 350 का ए। और आपको तीन अनुच्छेद 351 जो है ये भी याद करना पड़ेगा। यह है कि हमारा राष्ट्रभाषा, राज्य भाषा जो हिंदी है, हिंदी उसको प्रोत्साहित करना है, उसका प्रचार करना है, ठीक है ना। और भारत की राज्य भाषा हिंदी है, ये है आपका अनुच्छेद 343, 7 का क्यू है, याद रहेगा, 343। किस राष्ट्रपति के चुनाव के समय दूसरे चक्र की मतगणना करनी पड़ी थी? तो बीबी गिरी, बीबी गिरी ये चौथे राष्ट्रपति थे, मतलब इनका कार्यकाल उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर 74 तक था।
किसी राज्य विधान परिषद में सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? तो यहाँ पे ये चालीस है। किसी राज्य विधान परिषद में सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? चालीस हो सकती है। और वर्तमान में कुल छः राज्यों में विधान परिषद, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो पश्चिम बंगाल है उसमें भी बन जाएगा तो सात राज्य हो जाएंगे जिसके पास विधान परिषद होगा। और विधान परिषद राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते। निम्नलिखित में से कौन संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता? संघ सूची के अंतर्गत लोक स्वास्थ्य नहीं आता। लोक स्वास्थ्य, ये संघ सूची, राज्य सूची और कंकरेंट लिस्ट ये लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। और जो रेलवे पुलिस फोर्स है ना, वो भी आता है राज्य सूची में, बहुत इंपॉर्टेंट है। रेलवे संघ सूची में है, जबकि रेलवे पुलिस फोर्स जो है वो राज्य सूची में है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? राष्ट्रीय विकास परिषद उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन, छह अगस्त उन्नीस सौ बावन। लोकसभा, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? छह वर्ष का, छह वर्ष का। या तो बासठ वर्ष है या छह वर्ष, जो पहले हो जाए तो उनको सेवा मुक्त होना पड़ेगा। शारदा एक्ट को किसके कार्यकाल के दौरान पारित किया गया था? शारदा एक्ट यह था लॉर्ड इरविन के टाइम में, लॉर्ड इरविन, क्योंकि 1930 में आया था, 1930 में आया था शारदा एक्ट। इसमें यह था कि जो लड़कियों का जो उम्र है ना वो 18 वर्ष, सॉरी उसमें 14 वर्ष किया गया था, मतलब एज फिक्स किया गया था। पहले बाल विवाह होता था तो लड़की का 14 वर्ष में शादी हो सकता था और लड़के का 18 वर्ष में, फिर बाद में उसको बढ़ाया गया। तो ये 1930 में शारदा एक्ट ये बाल विवाह को रोकने का एक प्रयास था। पील कमीशन की सिफारिशों के बाद भारतीय सैनिकों तथा यूरोपीय सैनिकों की संख्या का अनुपात कितना रहना था? दो अनुपात एक, दो अनुपात एक। ये पहले था पाँच अनुपात एक, मतलब ये था कि पांच यूरोपीय सैनिक तब एक इंडियन सैनिक, सॉरी उल्टा मैंने कह दिया, पांच इंडिया सैनिक और एक यूरोपियन सैनिक, लेकिन फिर बाद में हुआ कि दो इंडियन और एक यूरोपीय, ऐसा रहेगा। question नंबर फिफ्टीन, किसने नंबर फिफ्टीन है, किसने कहा था कि कांग्रेस याचना करने वाली संस्था है? कांग्रेस याचना करने वाली संस्था अगर हो तो बिपिन चंद्र पाल, बिपिन चंद्र पाल। जबकि बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कांग्रेस संस्था को भिखारी यानी बेगर कहा गया था कि वो सब कुछ मांगती है अंग्रेज से, कुछ मतलब हक से लेती नहीं है। तो यहाँ पे अपना आंसर है बिपिन चंद्र पाल। question नंबर सिक्सटीन, सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किनके द्वारा किया गया था? स्वराज शब्द दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती। और इन्होंने 1875 में एक रचना किया, 1875 में सत्यार्थ प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश जिसे आर्य समाज का बाइबल भी कहा जाता है। और एक इंपॉर्टेंट कि भारत का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? दयानंद सरस्वती को, भारत का मार्टिन लूथर। सुलेखन, सुलेखन क्या होता है? जो सुंदर हस्तलेख होगा, इसको इंग्लिश में कैलियोग्राफिस्ट कहा जाता है।
सुंदर हस्तलेखन को सुलेखन। question नंबर एटीन, सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान अग्निकुंड का साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुआ? अग्निकुंड मिला कालीबंगा से, कालीबंगा। और इसका खोज कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन। और ये घाघर नदी के किनारे है, तो इसको थोड़ा याद रखिएगा। आगे प्रश्न पे आते हैं। कठोपनिषद किस वेद का उपनिषद है? कठोपनिषद है यजुर्वेद का, यजुर्वेद, ऑप्शन नंबर सी। किस प्रसिद्ध शासक ने कलिंग को मगध क्षेत्र में मिलाया था? कलिंग को मगध क्षेत्र में महापद्म नंद ने मिलाया था, महापद्म नंद, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आ, सी होगा। question नंबर ट्वेंटी वन, किस अभिलेख में गौतमी पुत्र सतकर्णी की विजय का उल्लेख है? गौतमी पुत्र सतकर्णी का उल्लेख मिलेगा नासिक अभिलेख में, नासिक अभिलेख। question नंबर ट्वेंटी टू, जिल ए इलाही की उपाधि किस प्रसिद्ध शासक ने धारण की थी? बलबन ने किया था। जिल ए इलाही का मतलब था कि ईश्वर का प्रतिनिधि था वो, ईश्वर का प्रतिनिधि, तो ये बलबन। मजहरनामा की घोषणा अकबर ने किस वर्ष की थी? मजहरनामा ये क्या था? जर्मनी, और सॉरी माफ कीजिएगा, मजहरनामा की घोषणा अकबर ने पंद्रह सौ पंद्रह सौ उन्नासी सेवेंटी नाइन में किया था। पंद्रह सौ उन्नासी सेवेंटी नाइन। मजहरनामा की घोषणा अकबर ने किस वर्ष किया था? उन्नीस सौ नवासी में। और अकबर ने पंद्रह सौ पचहत्तर में इबादत खाना का भी स्थापना किया था। किस देश के सहयोग से राजा महेंद्र प्रताप ने काबुल में अंतरिम सरकार की गठन की थी? तो ये होगा जर्मनी, जर्मनी। और ये कब किया गया था? उन्नीस सौ पंद्रह में, उन्नीस सौ पंद्रह। प्रथम बार अलग पाकिस्तान के निर्माण का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? पाकिस्तान का प्रस्ताव उन्नीस सौ चालीस में पहली बार, उन्नीस सौ चालीस, ऑप्शन नंबर ए। और ये लाहौर अधिवेशन ही था मुस्लिम लीग का, जिसमें पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया गया था। question नंबर ट्वेंटी सिक्स, ये मैथ का प्रश्न हो गया कि ए किसी काम को छः दिन में कर सकता है, बी काम को पूरा करने में आठ दिन का समय लेता है, सी काम को पूरा करने में ए और बी द्वारा सात काम करने में लिए गए समय के बराबर समय लेता है। ठीक है, तो पहले इतना को सॉल्व कर लेते हैं ना। जैसे ए किसी काम को छः दिन में करता है, बी किसी काम को आठ दिन में करता है, तो सी का निकालने के लिए ए और बी का निकालना पड़ेगा। तो इस दोनों को एलसीएम निकालेंगे ट्वेंटी फोर, छः से चार बार में और ये तीन बार में, इसको ऐड करेंगे यानी चौबीस बटे सात, ये निकल के आया। और इधर ये हो गया किसका, सी का एफिशिएंसी, ठीक है ना। अब लिखा है कि बी और सी एक काम को करे तो उन्हें काम करने में कितना दिन लगेगा। देखिए अब क्या करेंगे कि बी का तो हमको एफिशिएंसी पता है और सी का भी पता चल गया, तो one by eight plus seven by twenty four, ट्वेंटी फोर हो जाएगा थ्री प्लस सेवन यानी टेन बाई ट्वेंटी फोर। अब इसको पलटना होता है तो ट्वेंटी फोर बाई टेन अब कट कर दो, ट्वेल्व और ये five, twelve by five, option number A यहाँ आपका सही हो जाएगा। देखिए ये अगर थोड़ा हो सकता है डिफिकल्ट लगे, समझ में नहीं आया हो तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी करके वही आंसर आएगा। ऐड कीजिएगा, फिर जो निकल के आएगा ना उसको वन बाई एट से ऐड कीजिएगा तो यही आंसर आएगा। मैथ में आप जो जिस तरीके से बनाते हो वैसे बनाओगे तो एग्जाम में थोड़ा आसानी होता है, इसलिए मैंने वैसे ही बना दिया। Question number twenty six, sorry twenty seven, एक के जी मिश्र धातु में तांबा की मात्रा कितना प्रतिशत होगा यदि मिश्र धातु में बत्तीस प्रतिशत तांबा और चालीस परसेंट जस्ता है और शेष टीन का है, तो किसका पूछ रहा है? एक के जी मिश्र धातु में तांबा कितना होगा? तांबा बत्तीस परसेंट है ना, तो ये आसान होता है। देखो बत्तीस है ना तो बत्तीस वाला ही आंसर होगा, ठीक ना, क्योंकि एक हज़ार इसको एक एक हज़ार ग्राम हो जाएगा, इसका आप बत्तीस परसेंट निकालोगे तो डबल जीरो कट जाएगा तीन सौ बीस। तो ऐसे प्रश्न में आप डायरेक्ट जैसे बत्तीस हो गया तांबा, अगर पूछता जस्ता कितना होगा तो चार सौ ग्राम कर देते, टीन कितना होता तो चालीस और बत्तीस को जोड़ते हैं, चालीस और बत्तीस को जोड़ लेते हैं दो सात, और फिर सौ में से माइनस करते हैं तो आठ एक अठारह, अठारह होता तो अट्ठाईस होता, अट्ठाईस होता ट्वेंटी एट, तो ये होता तब शेष टीन का मात्रा। चलिए आगे प्रश्न पे आते हैं। मैथ का थोड़ा बहुत बनाइएगा, प्रीवियस ईयर question या सेट भी तो दिक्कत नहीं होगा। एक निश्चित राशि पर इतना परसेंट की दर से दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर पैंतालीस है, तो राशि कितना होगा? इसके लिए एक ट्रिक होता है, डिफरेंस बराबर P into R by hundred का स्क्वायर। याद रखिएगा ये दो वर्ष के लिए ही ट्रिक है, ठीक ना, दो वर्ष का तभी बनेगा इस पर। तो डिफरेंस यहाँ पे फोर्टी फाइव है, is equal to P यहाँ पे नहीं पता, पी ही निकालना है, आर ट्वेल्व पॉइंट फाइव है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव और नीचे में हंड्रेड का स्क्वायर, तो इसको हटा के यहाँ पे टेन लिख सकते हैं, और यहाँ पे स्क्वायर है, इसको पच्चीस से पाँच बार में, यहाँ पे चार बार में, ठीक, ये पाँच से दो बार में कट जाएगा, ये वन बाई एट हुआ ना, और यहाँ पे ये स्क्वायर है यानी वन बाई सिक्सटी फोर हो गया, और इधर ये पी है तो पी यहाँ लिख देते हैं, यानी फोर्टी फाइव को अगर सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा two eight eight zero, option number C यहाँ आपका सही हो जाएगा। पांच क्रमागत सम संख्याओं का औसत चालीस है, ठीक है, इस संख्याओं में सबसे छोटी संख्याओं का मान क्या होगा? देखो सम संख्या चालीस है ना, तो आप इस चीज़ को एक समझो, ऐसे प्रश्न को जोड़ घटाव गुना करने से बचो। औसत कभी बीच वाला संख्या होता है, चालीस पकड़ लो इसको, ठीक ना। अब इधर लिखो बयालीस चौवालीस, इधर लिखो अड़तीस और इधर लिखो छत्तीस, ये हो गया पांच क्रमागत संख्या। अब पूछ रहे हैं छोटी संख्या कौन सी होगी, छत्तीस, ऑप्शन नंबर बी। तरीका से बनाओगे तो काफ़ी लेंदी है, x plus x plus two, x plus four, x plus six, x plus eight is equal to चालीस को पाँच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू हंड्रेड। अब एक्स का वैल्यू निकाल लो, वो होगा आंसर, तो जो आपको सही लगे।
question नंबर थर्टी, अट्ठाईस मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार मैदान को समतल करने की लागत क्या होगी यदि शुल्क 125 प्रति वर्ग मीटर हो? तो ये तो पहले व्यास दिया गया, इसका आप त्रिज्या निकालो तो अट्ठाईस बटे दो हो जाएगा, तो ये हो गया चौदह, यानी त्रिज्या क्या निकल के आ गया, चौदह निकल के आ गया। अब आपको निकालना पड़ेगा इसका एरिया, तो होता है पाई आर स्क्वायर यानी बाईस बटे सात, आर स्क्वायर यानी चौदह गुने चौदह, और रेट है एक सौ पच्चीस। इसको आप सॉल्व कर लो, यहाँ से दो से कट करेंगे तो दो का आप एक सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई करोगे, ये हो गया दो सौ पचास गुने चौदह गुने बाईस, इसको आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सतहत्तर हज़ार होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका सही हो जाएगा आंसर। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? केंद्रीय औद्योगिक बल, इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर, इसरो के स्थापना के टाइम में ही। question नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा देश जो क्षेत्रफल तथा जनसंख्या दोनों क्षेत्र में समान स्थान रखता है? मतलब क्षेत्रफल में भी और जो जनसंख्या है उसमें भी, तो आपको याद करना पड़ेगा। क्षेत्रफल में पहले आता है रूस, उसके बाद कनाडा, कनाडा को सी ए लिख देते हैं कनाडा, क्योंकि चाइना भी लिखना है ना, इसको सी एच लिख देते हैं चाइना। फिर आता है अमेरिका और फिर आता है ब्राज़ील। ब्राज़ील ये आपका हुआ क्षेत्रफल में पांच टॉप। अब जनसंख्या में पांच टॉप में चाइना आता है टॉप पे, फिर भारत आता है बी एच लिखते हैं, उसके बाद अमेरिका तीन पे आता है, फिर चौथे पे इंडोनेशिया आता है और फिर आता है ब्राज़ील। तो पाँचवें नंबर पे अगर आप देखो तो ब्राज़ील है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा सही। कंचनजंगा, कंचनजंगा की ऊंचाई कितनी है? आठ पाँच आठ छः मीटर, यह है कंचनजंगा की ऊंचाई। हिमालय की किस श्रेणी के अंतर्गत आती है? ये बृहत हिमालय में आता है, बृहत हिमालय यानी ऑप्शन नंबर बी। मालदीव एवं मिनिकॉय के मध्य कौन सा चैनल अवस्थित है? मालदीव एवं मिनिकॉय के मध्य अवस्थित है आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री चैनल, जबकि जो दस डिग्री है वो अंडमान निकोबार है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और लक्षद्वीप और निकिकाई के बीच जो है वो नौ डिग्री चैनल है, सबको याद रखिए। Question number thirty five, Bihar जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? टोंस नदी पर। टोंस नदी पर, जिसकी ऊंचाई 100 मीटर है और टोंस नदी जो है वो यमुना की सहायक नदी है। लाल मिट्टी का रंग लाल किसकी उपस्थिति के कारण होता है? लोह ऑक्साइड, फेरस ऑक्साइड कहा जाता है, लोह ऑक्साइड, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है। लेकिन इसमें जो ये होता है ना, मतलब नाइट्रोजन, उसकी कमी होती है, नाइट्रोजन की। प्रायद्वीपीय भारत में सिंचाई का प्रमुख साधन क्या है? प्रायद्वीपीय भारत में हो जाएगा तालाब, तालाब। प्रायद्वीपीय भारत ये होता है नीचे वाला भारत, ठीक ना, प्रायद्वीपीय भारत। कुलसी और धनसिरी किसकी सहायक नदी है? कुलसी और धनसिरी यह है ब्रह्मपुत्र की, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी। और इसकी सहायक नदी मतलब मानस, धनसिरी, तीस्ता, ये सब भी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। निम्नलिखित में से किस झील की अवस्थिति केवल एक देश में है? तो मिशिगन, मिशिगन झील जो है वो ओनली संयुक्त राज्य अमेरिका में है, जबकि और अगर देखें सुपीरियर झील काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये शुद्ध पानी की दुनिया की सबसे बड़ी झील है, तो ये आपको अमेरिका और कनाडा दोनों में मिलेगा। तो यहाँ पे मिशिगन झील होगा। question नंबर फोर्टीन है, फॉकलैंड जलधारा का संबंध किस महासागर से है? तो फॉकलैंड जो है वो अंटार्कटिक में आता है, अंटार्कटिक में, और ये ठंडी जलधारा है अंटार्कटिक में, और ये ठंडी जलधारा। यहाँ पे मैं कुछ ठंडी और गर्म जलधारा का नाम लिखता हूँ। तो ये जो अटलांटिक महासागर है इसमें तीन अगर गर्म जलधारा की बात करें तो फ्लोरिडा, गल्फ स्ट्रीम और इरमिंजर, ये सब है गर्म जलधारा। ठंडी जलधारा में लेब्राडोर, कनारी, बेंगुएला और एक अभी फॉकलैंड पढ़े, ये सब ठंडी जलधारा है। रोहिला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? रोहिला ये मिलेगा हिमाचल प्रदेश में और ये कस्तूरी हिरण के लिए प्रसिद्ध है, कस्तूरी हिरण। भारत में द्वितीय हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? द्वितीय हरित क्रांति अठारह सौ तिरासी में, अठारह सौ तिरासी चौरासी। पहला जो आया था वो उन्नीस सॉरी ये उन्नीस सौ तिरासी चौरासी है, उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में आया था। कहीं कहीं सड़सठ अड़सठ लिखा है पर छियासठ सड़सठ ज़्यादा सही होता। पड़ोसी देश म्यांमार के साथ कितने भारतीय राज्य बाउंड्री शेयर करता है? तो आप खुद देख लो, म्यांमार में अगर इस साइड से देखें तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, फिर यहाँ पे नागालैंड है, फिर मिजोरम और मणिपुर थोड़ा शेयर करता है, यानी चार हो गया, चार। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका सही है। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड में अवस्थित नहीं है? उत्तराखंड में नाथुला दर्रा नहीं होगा, क्योंकि नाथुला दर्रा जो है वो कहाँ पे स्थित है? सिक्किम में है, नाथुला सिक्किम में है, जबकि लिपुलेख, माना दर्रा और नीति दर्रा ये सब मिलेगा आपको उत्तराखंड में। रिजर्व bank ऑफ इंडिया का प्रतीक चिन्ह निम्नलिखित में से क्या है? रिजर्व bank ऑफ इंडिया तार के वृक्ष के सामने एक बाघ है, तार का वृक्ष मतलब इस टाइप का वृक्ष बना हुआ है और आगे एक बाघ का फोटो बना हुआ है और ऐसे रिजर्व bank लिखा हुआ है, दिखाए हुए थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही है। नगद आरक्षित अनुपात और खुले बाजार की संक्रियाओं में विचरण किसका साधन है? तो यह होता है मौद्रिक नीति का। फिर से रिपीट करते हैं, नगद आरक्षित अनुपात तथा खुले बाजार की संक्रियाओं में विचरण करके साधन है मौद्रिक नीति, मौद्रिक नीति। और ये जो मौद्रिक नीति है वो आरबीआई के द्वारा ये होता है, नियंत्रित होता है। question नंबर 47 है, अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो ये 2000 में किया गया था अन्नपूर्णा योजना, यानी ऑप्शन नंबर सी 2 अक्टूबर को किया गया था गांधी जयंती के दिन। वाई के अलग समिति का संबंध किससे है? वाई के अलग समिति का संबंध गरीबी से है, गरीबी। इसी में एक आ गया था कि जो शहरी में, शहर में रहते हैं उनको 2100 कैलोरी चाहिए और जो ग्रामीण है उनको 2400 कैलोरी चाहिए। आगे प्रश्न पे आते हैं, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान चौदह प्रमुख व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। ये उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। तो उस टाइम थी इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, Indira Gandhi. Option number B आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। Question number fifty, planning and the poor, planning and the poor पुस्तक के लेखक कौन है? B S Minhas, B S Minhas. Option number B आपका सही होगा। विश्व विरासत संधि में भारत ने किस वर्ष हस्ताक्षर किया था? विश्व विरासत संधि उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान का मुख्यालय कहाँ पे है? भोपाल में मिलेगा। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल। निम्नलिखित में से कौन इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है? इनपुट डिवाइस प्रिंटर नहीं है। प्रिंटर क्या है? आउटपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस। जबकि स्कैनर, स्कैनर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इनपुट डिवाइस में आता है स्कैनर। निम्नलिखित में से किसका संबंध ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कटौती से है? यानी ग्रीन हाउस गैस को वो कम करता है, तो ये क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो प्रोटोकॉल का टारगेट यही था कि ग्रीन हाउस को कम करना जाए। ये और ये उन्नीस हुआ कब था? उन्नीस सौ संतानवे में। कई बार पूछा गया प्रश्न है। क्योटो शहर में हुआ था, क्योटो जापान में है, टोक्यो भी और क्योटो दोनों जापान में है। भारत में गुणवत्ता के दृष्टिकोण से एगमार्क एक्ट कब लागू किया गया था? एगमार्क उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ सैंतीस, और ये उन्नीस सौ छियासी में उसका संशोधन किया गया था, पर सैंतीस याद रखिएगा। हाल ही में किस भारतीय पहलवान ने पैंसठ किलोग्राम वर्ग में विश्व में नंबर वन रैंकिंग हासिल किया? यह है Bajrang Punia, Bajrang Punia. Option number B यहाँ सही होगा। हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास किया? France. Very very important. France ने अंतरिक्ष में अपना पहला युद्धाभ्यास किया। question नंबर 58 है कि किस स्कॉर्पियन पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया? यह है I N S Karanj, I N S Karanj. अभी I N S Karanj और I N S तलवार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये I N S Karanj यहाँ आंसर है। किस कंपनी ने भारत में महिला सशक्तिकरण के लिए अनुदान में 25 मिलियन अमेरिकी डॉलर का अनावरण किया था? किस कंपनी ने भारत में महिला सशक्तिकरण के लिए, तो ये गूगल ने किया था, गूगल, यानी ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में जारी किए गए ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में भारत का स्थान है एक सौ चालीसवां, एक सौ चालीसवां। सात मार्च 2021 को एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में एक अरबपति ओलिवियर डेसॉल्ट का निधन हो गया। डेसॉल्ट कंपनी के ऑनर ही थे। ये किस देश की संसद सदस्य भी थे? डेसॉल्ट कंपनी है फ्रांस की, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बनेगा फ्रांस। राज्यसभा और लोकसभा टीवी का विलय करके संयुक्त चैनल वाला संसद टीवी, और जिसके पहले जो अध्यक्ष बने उनका नाम है रवि कपूर, रवि कपूर।
निम्नलिखित में से कौन सा शहर ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 की सूची में पहले स्थान पर रहा? बेंगलुरु। बेंगलुरु। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी सही था। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने कैच द रेन अभियान की शुरुआत की? कैच द रेन जल शक्ति मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय, कैच द रेन. चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव को कितने चरण में कराए जा मतलब कराया? तो ये आठ चरण में हुआ था पंचायत चुनाव, सॉरी विधानसभा चुनाव। अभी bihar में पंचायत चुनाव हो रहा तो ये कितने चरण में हो रहा, कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य ने प्लास्टिक कचरे से निर्मित पहली सड़क का निर्माण किया? यह है Tripura. Tripura option number B यहाँ सही है। question नंबर 67 है, हाल ही में राज्यसभा में विपक्ष नेता के रूप में किसे नामित किया गया है? मल्लिकार्जुन खड़गे को। मल्लिकार्जुन खड़गे। किस राज्य सरकार ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन वॉरियर मेमोरियल के निर्माण की घोषणा करी है? ओडिशा। ओडिशा यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। किस केंद्रीय मंत्री ने हाल ही में ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया? ई छावनी पोर्टल राजनाथ सिंह ने किया। राजनाथ सिंह। वर्तमान में बासठ छावनी, बासठ। question नंबर सेवेंटी है, वी विल श्योरली सस्टेन पुस्तक के लेखक कौन है? We will surely sustain Abhijita Gupta. Abhijita Gupta. अभी चुनाव पंचायत को लेकर यार इतना हल्ला होता है यहाँ पे, मतलब काफ़ी दिक्कत होता है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने काला नमक चावल महोत्सव का शुभारंभ किया? काला नमक चावल महोत्सव का शुरुआत किया उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश यानी ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किसे हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? अनामिका को। अनामिका ऑप्शन नंबर ए सही है। और साथ ही जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है वो 20 भाषाओं के लिए मिलता है। एस्टोनिया के पहले महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? एस्टोनिया के हैं Kaja Kallas. Kaja Kallas. World wetland day 2021। World wetland day मनाते हैं हम लोग 2 फरवरी को, और इस बार का जो थीम था वो था wetlands and water. Wetlands and water. Question number 75, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की वास्तविक जीडीपी कितना प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? ग्यारह प्रतिशत। ग्यारह प्रतिशत। इक्यावनवे दादा साहब फाल्के अवार्ड के लिए किस अभिनेता को चुना गया है? यह अभिनेता है रजनीकांत। रजनीकांत। जनवरी 2021 में किस राज्य में 1600 टन लिथियम भंडार की खोज की गई है? कर्नाटक। कर्नाटक। इक्यावनवे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए फोकस देश के रूप में किसे चुना गया है? बांग्लादेश को। बांग्लादेश यानी ऑप्शन नंबर डी। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश N V Ramana. N V Ramana.
आगे प्रश्न पे आते हैं। question नंबर एट्टी, हाल ही में किए गए घोषणा के अनुसार भारत किस देश में रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करेगा? रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करेगा बांग्लादेश। बांग्लादेश। दो निकायों के बीच उष्मा के प्रवाह की दिशा किस पर निर्भर करती है? ये आपके साइंस का प्रश्न हो गया। दो निकाय के बीच उष्मा का प्रवाह किस पर निर्भर करता है? तो उसके तापमान पर, उसके तापमान पर, यानी ऑप्शन नंबर ए। नीले रंग और हरे रंग के मिश्रण से कौन सा रंग बनेगा? सियानी कलर बनेगा, सियान कलर, सियान, इसको सी वाई ए एन कहा जाता है, cyan colour. Option number A सही था। ध्वनि ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन किसके माध्यम से किया जाएगा? तो वो जो माइक्रोफोन होता है, माइक्रोफोन, मैक जिसको कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन आभासी बल का उदाहरण है? आभासी बल अपकेंद्री, देखो ये कई बार पूछा गया प्रश्न है। आभासी बल जो है वो अपकेंद्री बल है, दिमाग नहीं लगाना, आंसर टिक करना। अपकेंद्री बल बहुत बार पूछा गया प्रश्न है ये। विद्युत चालकता की यूनिट क्या होती है? विद्युत चालकता का मोह होता है, मोह, option number A. Question number 86 है, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो उसका पृष्ठ तनाव क्या होगा? कम होगा, कम हो जाएगा, यानी घट जाएगा। गर्म करेंगे तब भी कम होता है, ठंडा करने से बढ़ जाएगा। कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन उत्पन्न नहीं करेगा? तो कैडमियम है, कैडमियम, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे भूरा कोयला कहा जाता है? भूरा कोयला होता है लिग्नाइट, सबसे घटिया कोयला लिग्नाइट, ये होता है भूरा कोयला। सबसे अच्छा होता है एंथ्रासाइट। किस कारण फिटकिरी रक्तस्राव को रोकने में सहायक होता है? किस कारण फिटकिरी रक्तस्राव को रोकने में सहायक होता है? तो वो स्कंदन करता है, स्कंदन, ऑप्शन नंबर क्लॉटिंग जिसको कहते हैं। जल गैस निम्नलिखित में से किसका मिश्रण होता है? तो ये होता है CO और H2 का, CO और H2, यानी option number B, carbon monoxide और हाइड्रोजन गैस का। रेयॉन का निर्माण निम्नलिखित में से किया जाता है। रेयॉन होता है सेलुलोज का, सेलुलोज, ऑप्शन नंबर बी। और कागज जो है सेलुलोज का शुद्ध रूप होता है। मोनोजाइट निम्नलिखित में से किस खनिज में पाया जाता है? मोनोजाइट है थोरियम का, थोरियम का, तो option number S, option number B आपका सही है। रेडियो सक्रियता निम्नलिखित में से किसका प्रमुख गुण है? रेडियो सक्रियता तो, तो होगा न्यूट्रॉन, नाभिक में, नाभिक प्रोटॉन न्यूट्रॉन दोनों होता, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आपका सही है, रेडियो सक्रियता। question नंबर 94 है, वनस्पति घी के औद्योगिक उत्पादन में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? उपचयन, अपचयन। रिपीट करते हैं, वनस्पति घी के औद्योगिकीकरण उत्पादन में कौन सी विधि प्रयोग में लाई जाती है? अपचयन, अपचयन। निम्नलिखित में से किस विटामिन का संश्लेषण यकृत द्वारा किया जाता है? Vitamin A, very very important. किस विटामिन का संश्लेषण यकृत द्वारा होता है? Vitamin A. भ्रूण की अ भ्रूण की अपरापोषिका किसमें सहायक होती है? अपरा उत्सर्जन में, उत्सर्जन, अपरापोषिका उत्सर्जन। जो रक्तदाता लोग होता है सर्वात्रिक सबको देने वाले, उसका रुधिर, तो ये ओ बी ओ माइनस होता है, ओ माइनस। किस सिरा के द्वारा फेफड़ा में हृदय में शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है? फेफड़ा से हृदय में, फेफड़ा से हृदय में शुद्ध रक्त, ये जाएगा फुसफुसी सिरा से, फुसफुसी सिरा, पल्मोनरी वेन कहा जाता है इसको। गुणसूत्रों में होते हैं, गुणसूत्रों में डीएनए और प्रोटीन होता है, डीएनए और प्रोटीन, डीएनए और प्रोटीन होता है गुणसूत्रों में। लास्ट प्रश्न है, कालाजार नामक रोग किसके द्वारा संचरित होता है? तो ये होता है सिकता मक्खी से, सिकता मक्खी, ऑप्शन नंबर सी। तो सेट का question मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बहुत ही जेन्युइन प्रश्न था। तो सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और कितना स्कोर किए वो भी बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और अभी हम eduteria का ये प्रैक्टिस सेट है bihar daroga के लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये वॉल्यूम टू का है। तो एक सेट हमने कंप्लीट किया था, काफ़ी अच्छे प्रश्न थे उसके, इसके भी काफ़ी अच्छे हैं। तो चलिए देखिए। और कुछ कमेंट ये था कि क्या ये एग्ज़ाम में सच में हेल्प करेगा, तो मेरा अपना ये खुद का ओपिनियन है कि जैसे कोई भी बुक है ना, फेमस राइटर का बुक है, तो मैं पूरा सेट के लिए रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि स्टार्टिंग का जो संभवतः एक से लेकर दस सेट होता है ना, उसमें रियल एफर्ट डाला जाता है, ठीक ना। तो कम से कम जो भी नया सेट लाते हैं तो उसका दस सेट तक कम से कम देख लीजिए, वो काफ़ी हेल्प करेगा आपको। और ये वीडियो तो देखते ही हैं, साथ ही आप खुद से चाहे टेक्स्ट बुक हो या बैंकर्स अड्डा है, जिसका भी आप टेस्ट लेते हो उसका भी टेस्ट मारिए, क्योंकि मैं संभवतः ऐसा देखा हूँ कि जितना आपको टेस्ट में मार्क आएगा ना, उसी के आसपास पाँच नंबर दस या पाँच नंबर कम एग्ज़ाम में भी नंबर आता है, तो इम्पैक्ट डालता है ये सब, तो इसीलिए इम्पोर्टेंट है, ठीक ना। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अधिक इम्पैक्ट कर जाएगा, आप बस इसी के भरोसे आप एक सौ में अस्सी नंबर ले आओगे, ये कहना गलत होगा। तो ये मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन था। चलिए प्रश्न पे आते हैं, हेल्प करेगा ये। किस अखबार पत्रिका में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन किया गया था? यह किया गया था पायनियर में, पायनियर, ऑप्शन नंबर सी। ये वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया कब था? ये आया था लॉर्ड लिटन के टाइम में, अठारह सौ अठहत्तर में, लॉर्ड लिटन के टाइम में। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किसके शासनकाल के दौरान घटित हुआ था? प्रथम आंग्ल ये हुआ था कब? सत्रह सौ पचहत्तर के आसपास, सत्रह सौ पचहत्तर उस टाइम में थे Warren Hasting, Warren Hasting, option number B. Ustad Mansur किसके दरबार में प्रमुख चित्रकार थे? तो चित्रकार Jahangir, Jahangir, option number C यहाँ पे। साथ ही आगा रजा, अबुल हसन, मोहम्मद नासिर, ये सब भी चित्रकार थे। द्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? द्वैतवाद Madhvacharya, Madhvacharya, option number C.
जबकि अद्वैतवाद का शंकराचार्य, अद्वैतवाद होगा तो शंकराचार्य, द्वैतवाद होगा तो माधवाचार्य। दीवाने कोही विभाग की स्थापना किसके शासनकाल में किया गया था? मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम में। मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम में दीवाने कोही विभाग का स्थापना किया गया था। इसमें मेनली जो एक कृषि विभाग था, कृषि के लिए ऐसा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आपका सही था। चंदवार का युद्ध, चंदावर का युद्ध कब हुआ था? चंदावर का युद्ध गौरी और जयचंद के बीच हुआ था, जिसमें गौरी जीत गया था। तो ये हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में, ग्यारह सौ चौरानवे। अच्छा, तराइन का युद्ध भी इसी टाइम में हुआ था, ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध, इसमें पृथ्वीराज जीत गया था। फिर तराइन का द्वितीय युद्ध होता है ग्यारह सौ बिरानवे में, ग्यारह सौ बिरानवे, और इसमें गौरी जीत जाता है। लाहौर सॉरी लोहार वंश का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन था? लोहार वंश का संस्थापक संग्राम राज था, संग्राम राज, यानी ऑप्शन नंबर बी। किस विद्वान ने बिंदुसार को सोलह राज्य का विजेता बताया था? सोलह राज्य का विजेता तारानाथ के द्वारा कहा गया था, तारानाथ। question नंबर नाइन, बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? बृहदेश्वर मंदिर तंजौर में है, तंजौर, ऑप्शन नंबर बी। किस बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हुआ था? किस बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हुआ था? चतुर्थ, चतुर्थ, ऑप्शन नंबर डी। ये चतुर्थ बौद्ध संगति मेनली मतलब ये कहाँ हुआ था? तो ये कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था, और ये वो जो हीनयान महायान है वो उसी टाइम में हुआ था। जैन धर्म के तीसरे तीर्थकर का प्रतीक चिन्ह, जैन धर्म के तीसरे तीर्थकर का प्रतीक चिन्ह, तो जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? ऋषभ देव थे, याद रखना है इसको, ऋषभ देव थे। और अंतिम वाले कौन थे? महावीर थे। और जो तीसरे तीर्थकर थे संभवनाथ, संभवनाथ, उनका प्रतीक था घोड़ा, घोड़ा, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा वेद कन्याओं की जन्म की निंदा करता है? कन्याओं की जिन जन्म का निंदा अथर्ववेद करता है, और अथर्ववेद को आधुनिक वेद भी कहा जाता है। सर्वप्रथम भारत पर होने वाले हूण आक्रमणों की जानकारी किससे प्राप्त होती है? ये भितरी स्तंभ लेख से, भितरी स्तंभ लेख, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका सही है। ये स्कंद गुप्त के टाइम से है ये भितरी स्तंभ लेख। वैदिक काल में जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिला को क्या कहा जाता था? अमाजू, अमाजू, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वैदिक काल में जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिला को अमाजू कहा जाता था। किस ग्रह का विशिष्ट गुण उसके चुंबकीय क्षेत्र का होना है? किसी ग्रह का विशिष्ट गुण उसके चुंबकीय क्षेत्र का होना है, ये किस ग्रह में है? बुध में है, बुध। ये सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह है और इसमें एक भी चंद्रमा नहीं है, यानी जीरो चंद्रमा है बुध और शुक्र के पास।
अच्छा, यही चारों अगर ऑप्शन दे और कहे कि इन चारों ग्रहों में से किस पे सूर्य जो है वो पश्चिम में उगता है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। question नंबर सिक्सटीन है, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किस ज्वालामुखी को कहा जाता है? स्ट्रोम्बेली ज्वालामुखी, क्योंकि ये हमेशा उसमें से आग निकलते रहता है, इसलिए उसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश स्थल रुद्ध नहीं है? लैंड लॉक इसमें से कौन सा नहीं है? तो थाईलैंड। थाईलैंड थाईलैंड की राजधानी कमेंट बॉक्स में बताइए, आसान है। आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? आसवान बांध है नील नदी पर। नील नदी कहाँ पे है? इजिप्ट कैरो, और ये निकलती है विक्टोरिया झील से, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये विश्व की सबसे लंबी नदी है, जबकि सबसे चौड़ी हो तो अमेजन। बाबा बुदन की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? बाबा बुदन मिलेगा कर्नाटक में, कर्नाटक, ऑप्शन नंबर सी। और यह दोनों जो धारवाड़ पठार है उसी का हिस्सा है बाबा बुदन की पठारी पहाड़ी। कौन सा नदी कृष्णा की सहायक नदी है? कृष्णा की सहायक नदी में मूसी आ जाएगा, कोयना नदी और जो तीसरा है दूध गंगा, ये सब कृष्णा नदी की सहायक नदी है। यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक दो तीन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून के कारण होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून, दक्षिण पश्चिम मानसून। भारत में एट फर्स्ट तो सर्वाधिक वर्षा मानसून के कारण होता है और वो भी दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण। पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ कितने भारतीय राज्य का सीमा साझा होता है? तो एट फर्स्ट तो जो बांग्लादेश है, भारत उसके साथ सबसे लंबा बाउंड्री शेयर करता है, चार हज़ार किलोमीटर के आसपास है, कहीं कहीं चार हज़ार तीन, कहीं कहीं चार हज़ार आठ रहता है, तो चार हज़ार किलोमीटर के आसपास है। और इसमें जो राज्य हैं वो कुल पाँच हैं। कौन कौन से राज्य हैं? तो पहला तो होगा असम, फिर मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और वेस्ट बंगाल। तो पाँच हैं, ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही है। देखिए, भारत के जो पड़ोसी देश हैं और भारत का जो राज्य है उससे एक प्रश्न फिक्स है, bihar के सभी एग्जाम में आता है, तो सेंट्रल वाले में भी आता है, यूपीएससी तक में आता है, तो उसको एक बार सही से देख ही लीजिएगा मैप में। भारत तथा चीन के मध्य मैकमोहन रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया था? मैकमोहन रेखा हुआ था जब प्रथम विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ था, यानी उन्नीस सौ चौदह में, उन्नीस सौ चौदह। शिमला तथा मनाली का क्षेत्र हिमालय के किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? ये मिलेगा आपको लघु हिमालय के अंतर्गत, लघु हिमालय। question नंबर ट्वेंटी फाइव, दीनदयाल बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? दीनदयाल बंदरगाह मिलेगा गुजरात में, गुजरात। भारत की कुल तटीय भाग की लंबाई कितनी है? कुल तटीय भाग अगर पूछे तो पंद्रह हज़ार दो सौ होगा, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, और तटीय भाग की लंबाई बोले तो पचहत्तर सौ सोलह।
भारत के कुल तटीय भाग की लंबाई पचहत्तर सौ सोलह होना चाहिए, ये स-, ये नहीं होगा तब तो पचहत्तर सौ सोलह होना चाहिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आपका सही हो जाएगा। कुल अगर पूरा पूछ दे तब होता है पंद्रह हज़ार दो सौ, तो ये भी नहीं पूछ रहा, कुल तटीय पूछ रहा है, तो आंसर बनेगा यहाँ पे डी। भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय दलहन उत्तर प्रदेश कानपुर में, कानपुर। Option number C. सीमा सुरक्षा बल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1965 में। 1965 में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ का स्थापना किया गया था। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? इकोसिस्टम, पारिस्थितिकी, इसका प्रयोग सबसे पहले टांसले ने किया था। टांसले यानी ऑप्शन नंबर बी। पारिस्थितिकी होता क्या है? तो इसमें जो वातावरण है ना, वातावरण का रिलेशन जो लिविंग थिंग है उसके साथ, या यूँ कह सकते हैं लिविंग और नॉन लिविंग थिंग का जो रिलेशन है उसे हम कहते हैं इकोसिस्टम, पारिस्थितिकी। ये टांसले ने दिया था। question नंबर थर्टी है, भारत का पहला परमाणु रिएक्टर निम्नलिखित में से कौन सा है? पहला परमाणु रिएक्टर हो जाएगा तारापुर, तारापुर। और ये जो काकरपारा है ये कहाँ पे है? गुजरात में है, गुजरात में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नरोड़ा मिलेगा आपको उत्तर प्रदेश में और रावत भाटा है राजस्थान में। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? राजाजी राष्ट्रीय उद्यान मिलेगा उत्तराखंड में, उत्तराखंड। भारत में वन संरक्षण अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया था? भारत में वन संरक्षण अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया था? ये 1980 में पारित हुआ था, रिपीटेड है 1980, पिछले सेट में भी हमने पढ़ा था। खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? खाद्य और कृषि संगठन यह है रोम में, खाने पीने वाला रोम में ही है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए सही हो गया। राजनीति की रपटीली राहें पुस्तक के लेखक, राजनीति की रपटीली राहें इसके लेखक हैं अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो गया। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाते हैं? 24 अप्रैल को। 24 अप्रैल को मनाते हैं राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, जबकि 18 अप्रैल को क्या मनाते हैं? विश्व विरासत दिवस, विश्व विरासत दिवस। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत चावल का मूल्य प्रति किलोग्राम कितना निर्धारित किया गया है? तीन रुपया पर केजी, तीन रुपया पर केजी। राष्ट्रीय आय समिति के गठन की अध्यक्षता में किया गया था। राष्ट्रीय आय समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? पीसी महालनोबिस, जो कि दूसरा जो पंचवर्षीय योजना था उसके मॉडल का अर्थ है। मानव विकास सूचकांक के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस विषय को सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो उसमें हम जनसंख्या को काउंट नहीं करते, जबकि शिक्षा, पर कैपिटा इनकम यानी प्रति व्यक्ति आय और जीवन प्रत्याशता, ये एच डी I में आता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में। तो यहाँ पे जनसंख्या आपका आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है।
सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया था? सामुदायिक विकास कार्यक्रम ये हुआ था प्रथम पंचवर्षीय योजना में। प्रथम पंचवर्षीय योजना यानी ऑप्शन नंबर ए, ये इक्यावन से लेकर छप्पन तक चला था, इक्यावन से लेकर छप्पन, उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, तो ऑप्शन नंबर ए। आर्थिक दृष्टिकोण से विनिर्माण तथा बिजली निर्माण किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? विनिर्माण तथा बिजली निर्माण किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? द्वितीयक क्षेत्र। द्वितीयक, जहाँ भी विनिर्माण होगा वो द्वितीयक में आ जाएगा। सेवा होता है तृतीयक में, और प्राथमिक में तो जो हम नेचर से डायरेक्ट प्राप्त करते हैं वो होता है प्राथमिक, जैसे मछली पालन, खेती, ये सब। आगे प्रश्न है कि संविधान सभा द्वारा गठित सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? सलाहकार समिति के थे सरदार पटेल, सरदार पटेल, वल्लभ भाई पटेल, यानी ऑप्शन नंबर सी। उपराष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से लिया गया है? उपराष्ट्रपति का पद लिया गया है अमेरिका से, अमेरिका, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका सही है। विधायकों तथा संसदों द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रतिज्ञा का प्रारूप किस अनुसूची में वर्णित है? ये मिलेगा आपको तीसरी अनुसूची में। तीसरी अनुसूची। भारतीय नागरिकता को कितने तरीकों से समाप्त किया जा सकता है? भारतीय नागरिकता को तीन तरीका है इसके लिए। एक तो है परित्याग, परित्याग, पर्यावसान और वंचित करना, ये सब तरीके हैं। जबकि जो नागरिकता हासिल करना है अगर आपको, तो उसके लिए ढेर सारे हैं, पांच तरीके हैं मेनली याद करना पड़ेगा, पांच। जैसे जन्म से, वंशानुगत, रजिस्ट्रीकरण से, देशीयकरण से, और भारत में अगर कोई राज्य मिल गया तो उससे। तो कुल पाँच थे और निकालने का तीन है। आगे प्रश्न, वन मिनट, फोर्टी फाइव से होगा ना। किस संविधान संशोधन है, किस संविधान संशोधन द्वारा छः से लेकर चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराया गया? तो यह छियासीवां संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन ये हुआ कब था? 2002 में, 2002। राष्ट्रीय स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद उनचास, आर्टिकल 49, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। भारत में वर्तमान राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति का अपने पद के अनुसार क्रम कौन सा है? तो वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं उनका क्रम हो जाएगा, वन मिनट, एक लाइन से मुझे याद है, तो प्रधानमंत्री का क्रम है पंद्रहवां, राष्ट्रपति का तेरह चौदहवां और उपराष्ट्रपति का तेरहवां, तो चौदहवां और तेरहवां, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही होगा। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको सौंपते हैं? लोकसभा अध्यक्ष ये लोकसभा के उपाध्यक्ष को सौंपते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी। भारत क्या हो जा रहा है आज, भारत के किस राज्य को विशेष राज्य का दर्जा किस फार्मूले के आधार पर दिया जाता है? इसके लिए फार्मूला है गाडगिल फार्मूला। गाडगिल फार्मूला। वर्तमान में कितने हैं? तो ग्यारह राज्य हैं जिसको विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? छः वर्षों का। छः वर्ष। और वर्तमान में लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रदीप कुमार जोशी। तो नाम याद रखिएगा, प्रदीप कुमार जोशी। पंचायती राज संबंधी कुछ समिति दिया गया है, तो उसका गठन कब हुआ ये आपको मिलाना है यहाँ पे, मतलब कौन सा यहाँ पे मिलान गलत है। तो पहला बलवंत राय मेहता समिति। एट फर्स्ट तो ये पंचायती राज से तो याद कर लेते हैं, बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, जी वी के राव समिति और एल एम सिंघवी समिति। तो बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन में, फिर उसके 20 साल के बाद आया अशोक मेहता समिति, फिर जी ए वी के राव समिति उन्नीस सौ पचासी में, और सबसे लास्ट में एल एम सिंघवी समिति। एल एम सिंघवी समिति आया था उन्नीस सौ छियासी में, एक साल के बाद ही आया था। तो आंसर यहाँ पे आपका डी था। शिक्षा किस सूची के अंतर्गत आता है? शिक्षा आ जाएगा अब समवर्ती सूची में, समवर्ती सूची। और जो सूची है वर्तमान में, मतलब अगर बात करें तो संघ सूची में कुल कितने हैं? एक सौ, राज्य सूची में इकसठ विषय और समवर्ती सूची में बावन विषय, फिफ्टी टू। चीन का राष्ट्रीय खेल, शायद वही question था, वन मिनट। चीन का राष्ट्रीय खेल क्या है? Table tennis. चीन का राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस। और भूटान का राष्ट्रीय खेल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तीरंदाजी है, तीरंदाजी। भारत में ओलंपिक में पहली बार स्वर्ण पदक कब जीता? ओलंपिक में उन्नीस सौ अट्ठाईस में जीता था, उन्नीस सौ अट्ठाईस में हॉकी में जीता था, एम्स्टर्डम में हो रहा था। question नंबर 55, वर्ष 2021 में कुल कितने नागरिकों को पद्म पुरस्कार दिया गया? पद्म पुरस्कार इस बार दिया गया एक सौ उन्नीस लोगों को, एक सौ उन्नीस। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। किसी जीवित शरीर के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं necrosis. Necrosis, option number B, जो काला काला हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा पुरुषों में लिंग गुणसूत्र के जोड़े दर्शाते हैं? लिंग के लिए एक्स वाई चाहिए पुरुष के लिए, महिला के लिए एक्स एक्स चाहिए। प्रकाश संश्लेषण, मैं गलत कर रहा क्या? नहीं, सही है। प्रकाश संश्लेषण के लिए मतलब महिलाओं के लिए एक्स एक्स और पुरुषों के लिए एक्स वाई सही है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान, और जो सबसे लास्ट होता है ना, जैसे तेईस जोड़ा होता है ना, तो तेईसवां जो होता है लास्ट, वही होता है लिंग का निर्धारण।
प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाशीय ऊर्जा किसमें परिवर्तित होता है? तो इसमें रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है प्रकाश संश्लेषण में, या फिर हम लोग जो खाना खाते हैं, खाना पचता है तो भी रासायनिक ऊर्जा ही हुआ, रासायनिक परिवर्तन। निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है? ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नाइट्रोजन ऑक्साइड नहीं होगा, नाइट्रिक ऑक्साइड, जबकि जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये सब ग्रीन हाउस गैस है। निम्नलिखित में से कौन सा जंतु स्तनपायी नहीं है? स्तनपायी इसमें से नहीं है तो शार्क, शार्क स्तनपायी नहीं है, जबकि चमगादड़, चूहा ये सब स्तनपायी है। मानव मस्तिष्क में कितने निलय होते हैं? निलय की संख्या चार होती है। मानव मस्तिष्क में दो निलय होता है, दो पार्श्व निलय और एक दाएं और एक बाएं का, तो चार हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन मानव मूत्र का एक असामान्य घटक है? मानव मूत्र का असामान्य घटक जो उसमें नहीं होता है एल्बुमिन, जबकि सोडियम यूरिया तो होता ही है। और अमोनिया नहीं होता, जब शरीर से बाहर निकलता उसमें यूरिया होता है, वो हवा के संपर्क में आने से अमोनिया बनता है, इसलिए गंध भी करता है। तो एक प्रश्न आता है कि मूत्र का गंध करने का कारण अमोनिया होता है, ना कि यूरिया। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है यकृत, लीवर, यानी ऑप्शन नंबर बी। 1.5 ओम के प्रतिरोध वाले परिपथ पर 150 वोल्ट लगाया जाता है तो प्रतिरोध द्वारा खर्च की गई कुल ऊर्जा शक्ति में कितना होगा? तो P बराबर क्या होता है? V square by are. तो V यहाँ पे 150 है तो 150 गुने 150 बट्टे 1.5, तो इसको आप हटाओ और ऊपर 10 हो जाएगा, 15 से 15 काटो यानी 1 2 3, 15 पे 3 को 0, यानी 15,000 वाट। पानी की बूंदों का तेलीय पृष्ठ पर न चिपकने का क्या कारण होगा? असंजक बल। अगर चिपक जाएगा तो ससंजक, नहीं चिपकेगा तो असंजक बल। question नंबर 66, तुल्यकारी उपग्रह के परिक्रमण की अवधि कितनी होती है? तुल्यकारी ये 24 घंटा होता है, 24 घंटा। ऑप्शन नंबर ए सही है, जिसका ऊंचाई कितना होता है? छत्तीस हजार किलोमीटर, छत्तीस हजार किलोमीटर। पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसके आवर्तकाल पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? उसका आवर्तकाल क्या होता है? बढ़ जाता है, बढ़ जाएगा, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल कम होता है तो इसीलिए वो बढ़ जाएगा। गुरुत्वाकर्षण बढ़ेगा अगर बृहस्पति पे लेके चले जाएंगे तो आवर्तकाल कम हो जाएगा, क्योंकि उसका फार्मूला जो होता है ना, रूट अंडर ये टू पाई इधर करके ई बाई जी होता है, तो नीचे अगर जी है तो वो। एक्स किरण किस प्रकार का तरंग है? ये विद्युत चुंबकीय है। एक्स किरण जो है विद्युत चुंबकीय है। जब किसी वस्तु को दो समांतर समतल दर्पण के बीच रखा जाएगा तो प्रतिबिंब बनेगा अनंत, जब समांतर होगा तब।
नहीं तो ऐसे फार्मूला होता है थीटा बाई नाइन्टी, और अगर इवेन नंबर आ जाए सम संख्या तो माइनस वन कर देना है। वर्णांधता नामक रोग को किसके प्रयोग द्वारा दूर किया जाएगा? वर्णांधता जो कलर ब्लाइंडनेस होता है ना वो चेंज ही नहीं होता, यानी मतलब ठीक नहीं होता। तो आंसर यहाँ पे क्या बनेगा? डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन एक निष्क्रिय गैस का उदाहरण है? आर्गन जो है वो निष्क्रिय गैस है, आर्गन, क्रिप्टन, जेनॉन ये सब अक्रिय गैस है। आतिशबाजी में हरा रंग किसके कारण दिखाई देता है? बेरियम के कारण, बेरियम के कारण हरा रंग। लाल रंग के लिए एस्ट्रोसियम होता है लाल रंग। नीला रंग के लिए आपको कॉपर चाहिए और सिल्वर रंग के लिए एल्यूमिनियम चाहिए, और यहाँ हरा रंग था तो बेरियम। निम्नलिखित में से किसे विलयन भी कहा जाता है? इसमें से कौन सा है जिसे हम विलयन कहते हैं? तो समांगी मिश्रण को, समांगी मिश्रण। एल्यूमिनियम के किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? एल्यूमिनियम को हम शुद्ध करते हैं विद्युत अपघटन के द्वारा, विद्युत अपघटन यानी ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? वायु प्रदूषण को लाइकेन, लाइकेन मॉनिटर करता है वायु प्रदूषण को, या अच्छा सूचक कह सकते हो। Turn around India 2020 surmounting past legacy, इस पुस्तक के लेखक कौन है? नाम फिर से रिपीट करते हैं, turn around India 2020 surmounting past legacy, इसके हैं आरपी गुप्ता, आरपी गुप्ता यानी ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस राज्य ने नॉलेज मिशन नामक एक डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया? नॉलेज मिशन ये लॉन्च किया है केरल ने, Kerala. Question number 78, Olympic ticket पाने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बनी है भवानी देवी। भवानी देवी। भारत का पहला केंद्रीकृत एसी रेलवे टर्मिनल कहाँ स्थापित किया जाएगा? बेंगलुरु में, बेंगलुरु यानी ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस राज्य ने नौ पुस्तकालय खोलने की घोषणा की है? नौ पुस्तकालय खोलेगा पश्चिम बंगाल, हालांकि खोल भी लिया है पश्चिम बंगाल। सार्वजनिक और जो तैरता हुआ एटीएम किसने बनाया? स्टेट bank ने बनाया, स्टेट bank. सार्वजनिक स्थलों पर पूर्ण चेहरा ढकने पर प्रतिबंध लगाने हेतु किस राष्ट्र में मतदान हुआ? स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड। वर्ष 2021 में दस लाख सेकेंड जो सैन्य अभ्यास होता है वो किन दो देशों के बीच होता है? तो भारत और उज्बेकिस्तान, भारत और उज्बेकिस्तान दस्तलिंक, दस्तलिंक याद रखिएगा। और ये इस बार हुआ था रानीखेत उत्तराखंड में। आज पता नहीं क्या हो रहा है। आगे आपका भारत में सहतूत बांध के निर्माण के लिए किस देश के साथ समझौता हुआ है? सहतूत बांध के लिए अफगानिस्तान के साथ हुआ, अफगानिस्तान यानी ऑप्शन नंबर डी।
तिरानवे नंबर का अकादमी पुरस्कार के लिए लाइव एक्शन श्रेणी में शीर्ष दस लघु फिल्म में किस भारतीय लघु फिल्म को चुना गया है? तो ये फिल्म हो जाएगा Bittu, Bittu, option number D. प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में किस राज्य में बीपीसीएल के प्रोपलीन व्युत्पन्न पेट्रोकेमिकल परियोजना का उद्घाटन किया है? ये उद्घाटन हुआ केरल में, केरल बीपीसीएल का पोपलिन व्युत्पन्न पेट्रोकेमिकल परियोजना। question नंबर 86 है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नए महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया? Doctor Ajay Mathur, doctor Ajay Mathur, option number A. Global fire power ranking 2021 के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा सैन्य क्षमता किस देश के पास है? सबसे अधिक है अमेरिका के पास, दूसरे स्थान पर आता है चाइना। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को मंजूरी दिया है? उज्बेकिस्तान के साथ, उज्बेकिस्तान। हुनर हाट 2021 का आयोजन लखनऊ में किया गया। इसका थीम क्या रहा? इसका थीम था vocal for local, vocal for local, यानी ऑप्शन नंबर डी। किस प्रसिद्ध लेखक लेखिका को तीसवां सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया? Doctor Sharan Kumar Limbale, doctor Sharan Kumar Limbale. Covid 19 टीकाकरण अभियान में प्रथम चरण की शुरुआत भारत में कब की गई थी? ये पहला चरण जो हुआ था वो 16 जनवरी को हुआ था, 16 जनवरी 2021। निम्नलिखित में से कौन सा देश जी सेवन दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी करेगा? जी सेवन दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी कर रहा Britain, Britain, option number D. E Gyan Mitra app किस केंद्र प्रशासित प्रदेश के द्वारा जारी किया गया है? दादर और नागर हवेली, दादर और नागर हवेली एवं दमनदीप। question नंबर 94 है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत का स्थान रहा दसवां, दसवां जलवायु परिवर्तन में। टॉप पे रहा स्वीडन, सॉरी माफ़ कीजिएगा, चौथे स्थान पर रहा स्वीडन में, पहले दूसरे स्थान पर कोई भी देश नहीं रहा। इसमें मार्क लाना होता है। केंद्रीय बजट 2020-21 के अनुसार भारत में कितने नए सैनिक स्कूल खोले जाने की घोषणा की गई है? तो ये 100 स्कूल खोला जाएगा, 100 सैनिक स्कूल, ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ से जो तीन चार मैथ के प्रश्न हैं तो देख लीजिए, हम कोशिश करेंगे आसान तरीके से बनाने का ताकि आपको एग्ज़ाम में हेल्प करे। यहाँ पे कि 50 से लेकर 100 के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का योग ज्ञात करें। ये तो थोड़ा डिफिकल्ट हो गया, ठीक ना, ये आपको सारा लिखना पड़ेगा, बहुत अधिक नहीं है। जैसे कि इक्यावन नहीं होगा, फिफ्टी थ्री हो जाएगा, फिफ्टी थ्री के बाद फिफ्टी नाइन, उसके बाद sixty one, sixty seven, seventy one, seventy three, seventy nine, eighty one तो हो जाएगा, एटी थ्री, फिर एटी नाइन और नाइन्टी सेवन, इस सबको ऐड कर लेना है तो आपका आंसर आ जाएगा सेवन थर्टी टू।
ऑप्शन नंबर बी। आगे प्रश्न है कि एक विद्यार्थी को एक संख्या में तीन से गुना करने के लिए कहा, लेकिन गलती से उसने उस संख्या को तीन से भागा दे दिया। मतलब जो संख्या थ्री एक्स होना चाहिए था अब वो क्या हो गया, एक्स बट्टे थ्री हो गया, ठीक है ना। इस प्रकार उसका जो सही उत्तर था वो बहत्तर कम हो गया। तो अब थ्री एक्स में से एक्स बाई थ्री कर दो माइनस और इक्वल टू सेवेंटी टू लिख दो। एलसीएम होगा थ्री हो जाएगा, यहाँ पे nine x minus x equal to seventy two, ये हो जाएगा एट एक्स और यहाँ पे seventy two multiply three, eight से कट करो नाइन, नाइन थ्री चार ट्वेंटी सेवन। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। एक कार्यालय में सिक्सटी एट परसेंट कर्मचारी चाय पीते हैं, थर्टी एट परसेंट जो है ये है। आ, उसके बाद है यदि प्रत्येक कर्मचारी चाय अथवा कॉफ़ी अवश्य पीते हैं, ठीक है। यदि चौबीस कर्मचारी चाय अथवा कॉफ़ी दोनों पीते हैं तो कार्यालय में कुल कितने कर्मचारी हैं? तो देखिए ऐसे में आप ऐसे करके कर सकते हो, वन मिनट ऐसे, ठीक ना। इस साइड वाला जो है वो चाय पीने वाला है सिक्सटी एट और इस साइड वाला जो है वो थर्टी एट जो है वो कॉफ़ी पीने वाला है। तो दोनों कितना पिएगा, तो इस दोनों को ऐड कीजिए, यानी सिक्सटी एट और थर्टी एट को सिक्सटीन बच रहा है वन, वन ये जीरो, यानी सिक्स परसेंट जो है ना दोनों पी रहा है, ठीक ना। तो एक्स का सिक्स परसेंट जो है वो ट्वेंटी फोर निकालिए, ये फोर टाइम्स जो कटेगा यानी four hundred. Option number A, कुल कर्मचारी हो गया फोर हंड्रेड। अब जो चाहे कॉपी निकालना होगा अलग अलग निकाल सकते हैं। question नंबर नाइन्टी नाइन, उसके बाद फिर हंड्रेड। इसमें दिया गया है कि ए ने छत्तीस हज़ार की पूंजी लगाकर एक व्यापार प्रारंभ किया, उसके बाद बी भी इतना लगा दिया, ठीक है। यदि वर्ष के अंत में उसका लाभ का अनुपात इतना है तो व्यापार के आरंभ होने के कितने महीने के बाद बी आ गया, तो कितना दिन तक चला मेनली इसमें यही है, आ, एक वर्ष के अंत में, यानी बारह महीना हुआ। तो देखिए इसमें क्या करना है ना कि तीन जीरो इसमें भी है, तीन जीरो इसमें वैसे ही काट दीजिए, छत्तीस लिखिए और नीचे में लिखिए कितना, पैंतालीस, ठीक। ये जो था वो तो बारह महीना काम किया है तो मल्टीप्लाई बारह कीजिए और इसका हमको पता नहीं तो एक्स लिखते हैं। आप ये भी लिख सकते हैं बारह माइनस एक्स, वो भी लिख सकते हैं, is equal to two by one, बस कट कर लीजिए, नौ से चार बार में, नौ से पाँच बार में, ठीक, ये दो बार में, तो कितना हो जाएगा एक्स is equal to चौबीस हो जाएगा। कुछ गलती किया क्या, फिर से कट करते हैं एक बार, हाँ नहीं सही है, लेकिन यहाँ पे गलती है, ठीक ना, यहाँ पे फिफ्टी फोर होना चाहिए, ठीक ना, तब इसका आंसर मिलेगा। तो thirty six by fifty four करेंगे, multiply twelve multiply x by two by one, ठीक। तो अब कट करेंगे टू से, तो ये थर्टीन सॉरी एटीन से कट जाएगा, टू से और थ्री से, थ्री से ये फोर बार में कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा, यानी एक्स is equal to four में। ऑप्शन नंबर ए सही होगा, फोर्टी फाइव नहीं होगा, यहाँ पे फिफ्टी फोर होगा, मिसप्रिंट है। Question number one zero three देखिए, एक सौ बत्तीस मीटर और एक सौ अड़तालीस मीटर की दो लंबी रेलगाड़ी विपरीत दिशा में जा रही है, एक इधर एक इधर, ठीक ना।
ये वाला जो 132 मीटर वाला है वो 30 के स्पीड से है और ये 42 के स्पीड से है। एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा? देखिए यहाँ पे टाइम फिक्स है, ठीक है ना, तो टाइम बराबर टाइम, दोनों को टाइम सेम मिला है। टाइम बराबर होता क्या है, दूरी बटे चाल, तो एक सौ बत्तीस बटे चालीस का तीस है और इसका चाल क्या है, एक सौ अड़तालीस बटे बयालीस। अब देखिए यहाँ पे किलोमीटर है और ये मीटर है, फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि हम बराबर किया है ना, तो पाँच अठारह करेंगे तब भी दोनों कट ही जाएगा, ठीक है ना। तो आप इसको वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको अगर हम कट करें, लेकिन दूरी निकाल लेते हैं, इससे अच्छा होगा ना, क्योंकि इसमें तो कोई वेरिएंट ही नहीं निकला। एक सौ बत्तीस और एक सौ अड़तालीस को जोड़ लेते हैं तो क्या हो जाएगा, जीरो आठ और ये हो जाएगा आपका दो, ये हो गया आपका लेंथ, ठीक। अब निकाल लेते हैं, दो सौ अस्सी बाय इस दोनों को जोड़ेंगे तो सेवेंटी टू, सेवेंटी टू से कट करना है, पर इसको लाने के लिए पाँच बाई अठारह से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा। सेवेंटी टू को पाँच बाई अठारह से मल्टीप्लाई कीजिए, आठ चार बीस हो गया, तो दो सौ अस्सी बटे बीस कीजिए, दो सौ अस्सी बटे बीस, जीरो जीरो कट गया फोर्टीन, यानी fourteen second option number B. इसको फिर से बना लेते हैं क्योंकि थोड़ा बहुत हम उटपटा कर दिए, समझने में दिक्कत हो गया होगा, मतलब हम खुद बनाए खुद समझे, इस टाइप का हो गया ये। वन मिनट, यहाँ पे बना देते हैं, आराम से देखिएगा। प्रश्न फिर से पढ़ते हैं। 132 मीटर तथा 148 मीटर लंबी दो रेलगाड़ी विपरीत दिशा में क्रमशः 30 किलोमीटर प्रति सेकंड और 42 किलोमीटर प्रति सेकंड की चाल से चल रही है। एक दूसरे को पार करने में उन्हें कितना समय लगेगा? तो जैसे मान लो एक गाड़ी है ना, इधर गया एक इधर गया, इसको पार करने में कितना समय लगा, तो ट्रेन का जो लंबाई होगा वही दूरी होता है, तो इस दोनों को ऐड करेंगे। तो ऐड करने से क्या हो गया था हमको, जीरो एट टू हो गया था, टू एट जीरो हो गया था, इतना मीटर हो गया इसका लेंथ। और जो स्पीड है ये थर्टी है और ये फोर्टी टू है, हो गया सेवेंटी टू। ये किलोमीटर में मीटर में कन्वर्ट करने के लिए फाइव बाई अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं, ये चार हो जाएगा और ये ट्वेंटी हो जाएगा। तो समय बराबर होता है दूरी बट्टे चाल, तो दो सौ अस्सी बट्टे बीस, जीरो जीरो कट गया फोर्टीन, तो फोर्टीन हो गया आंसर। देखिए question ठीक ठाक था। अब इसमें कितना स्कोर कर पाते हैं वो मैंने होता है, कम से कम उम्मीद रखिए कि सत्तर से अस्सी के बीच में रहिए, उससे कम है तो और अधिक मेहनत कीजिए, ठीक है। डरने वाली बात नहीं होता है, मेहनत करना होता है। तो यहाँ इस सेशन को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, एक चीज़ और आप कर सकते हैं, जैसे मैथ का पाँच question है, तो देखिए किस टाइप के मैथ में आपको दिक्कत हो रहा है, ठीक ना। ऐसा रखिए टारगेट कि मैथ में पाँच में पाँच आ जाना चाहिए। फिर साइंस का फैक्ट पकड़िए, साइंस में कितना मतलब वो फैक्ट पकड़िए जिसमें आपको गलती हो रहा है, तो आप ऑटोमेटिक इंप्रूव कर पाओगे। तो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और अभी हम पढ़ रहे हैं जो bihar daroga का एग्जाम होने वाला है उसके लिए eduteria का प्रैक्टिस सेट। तो ये हमारा सेट नंबर तीन है और एग्ज़ाम के लिए अब कुछ ही दिन बचा हुआ है, तो एग्ज़ाम को सही तरीके से अब लीजिए कि जिस पार्ट में आपका नंबर कम आता है उस पार्ट को ध्यान से पढ़िए, ऑटोमेटिक नंबर गेन होगा। क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में एवरेज बच्चे वही करते हैं जो पार्ट उनको आसान लगता है उसी पार्ट पे अधिक मेहनत करते हैं, क्योंकि पढ़ने में मज़ा आता है। तो वो नहीं करना है। जैसे जिस पार्ट में से हिस्ट्री हुआ, ज्योग्राफी हुआ, जो पार्ट आपको थोड़ा हार्ड लग रहा है ना उसको भी थोड़ा देखिए। तो चलिए प्रश्न पे आते हैं और आपको कितना स्कोर आ रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। पहला प्रश्न है, अपने विरोधियों के प्रति किसने कठोर लोह एवं रक्त की नीति का पालन किया था? लोह और रक्त जब भी आए तो बलबन, बलबन, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। question नंबर सेकंड, फिरोज तुगलक के द्वारा लगाया गया सिंचाई प-, सिंचाई कर उपज का कुल कितना होता था? फिरोज तुगलक के द्वारा लगाया गया सिंचाई कर उपज का कुल कितना होता था? ये वन बाई टेन होता था, टेन परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही होगा। अच्छा, ऊपर जो ये बलबन था ये गुलाम था, किसका गुलाम था? तो ये इल्तुतमिश का था, इल्तुतमिश, उसको याद रखिएगा। question नंबर थ्री पे आते हैं। अकबर द्वारा जो इलाही धर्म, इलाही संबत की शुरुआत की गई थी वो किस वर्ष किया गया था? अकबर द्वारा इलाही संबत की शुरुआत की गई थी पंद्रह सौ तिरासी में, पंद्रह सौ तिरासी, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही होगा। निम्नलिखित में से किसे मराठों का मैकियावेली कहा गया है? मराठों का मैकियावेली नाना फडणवीस को, नाना फडणवीस, यानी ऑप्शन नंबर ए। पाहुल प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा किया गया था? पाहुल प्रणाली गुरु गोविंद सिंह के द्वारा, गुरु गोविंद, पाहुल प्रणाली, ऑप्शन नंबर सी। और इनके बारे में कई सारे प्रश्न बनते हैं क्योंकि ये पटना से थे तो bihar वाले एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। कब हुआ था इनका जन्म? सोलह सौ छियासठ में, सोलह सौ छियासठ। मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा की स्थापना कब की गई थी? पहला मदरसा सत्रह सौ इक्यासी में बना था कोलकाता में, सत्रह सौ इक्यासी, ऑप्शन नंबर बी। दास प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान किया गया था? दास प्रथा का अंत ये अठारह सौ तैंतालीस में किया गया था। तो उस टाइम में कौन था? Lord Ellenborough, Lord Ellenborough. प्रसिद्ध रंगपो विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? रंगपो विद्रोह हुआ था अठारह सौ उन्नासी से लेकर उन्नीस सौ बाईस तक, लंबा चला था ये, अठारह सौ उन्नासी में नहीं लिखना था यहाँ पे, हाँ काफ़ी लंबा चला था। यह था साउथ इंडिया का, आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश। इसके नेता थे सीताराम राजू, याद रख लीजिएगा थोड़ा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, सीताराम राजू।
रापांगो रापांगो विद्रोह। भारतीय सुधार समिति की स्थापना किसने की थी? भारतीय सुधार समिति दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी ने किया था। और इन्होंने एक धन निष्कासन का सिद्धांत भी दिया था, यह भी पूछा जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान फैजाबाद में इसका नेतृत्व किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी वो फैजाबाद में इनका नेतृत्व किसके द्वारा, किनके द्वारा किया गया था? मौलवी अहमदुल्ला, मौलवी अहमदुल्ला के द्वारा। और जबकि अगर बात करें बरेली में किनके द्वारा किया गया था? बरेली में खान बहादुर खान के द्वारा। बरेली में खान बहादुर खां और फतेहपुर सिकरी जो है या फतेहपुर, उसमें अजीमुल्लाह कर रहे थे। तो अभी प्रश्न था कि फैजाबाद में कौन नेतृत्व कर रहे थे? मौलवी अहमदुल्ला। कैबिनेट मिशन 1946 को मुस्लिम लीग ने कब स्वीकार किया था? कैबिनेट मिशन 1946 को मुस्लिम लीग ने कब स्वीकार किया था? 6 जून 1946 को। 6 जून 1946। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन सा था? इनका नाम था जी सी हिल्टन। जी सी हिल्टन, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही है। 23 मार्च 1931 को, 23 मार्च 1931 को उनको फांसी दिया गया था। भगत सिंह को शहीद आजम के नाम से भी जाना जाता है। question नंबर थर्टीन, आग का आविष्कार किस काल के दौरान किया गया था? आग का आविष्कार हुआ था पूरा पाषाण काल में, पूरा पाषाण काल में। जबकि अगर बात करें पहिए का, तो पहिए का हुआ था नव पाषाण काल में। निम्नलिखित में से किस स्थान में या किस स्थान से नर्तकी की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो, जिसे मृतकों का टीला भी कहते हैं। और जुता हुआ खेत जो है कहाँ से मिला? वो कालीबंगा से मिला, कालीबंगा से। तो यहाँ आपका आंसर मोहनजोदड़ो है, जहाँ से एक कांस्य की मूर्ति मिली नर्तकी की। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही है। question नंबर फिफ्टीन, प्रसिद्ध राजवैद्य जीवक किसके दरबार में रहते थे? जीवक एक राजवैद्य था जो बिंबिसार के दरबार में रहता था, बिंबिसार। और बिंबिसार जो था अपनी राजधानी कहाँ बनाया? राजगृह, राजगृह। किस वर्ष राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था? राष्ट्रीय नियोजन समिति 1938 में, 1938, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। राष्ट्रीय नियोजन समिति। दुर्गापुर इस्पात कारखाना की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया था? तो ये सब द्वितीय पंचवर्षीय योजना के टाइम में हुआ था, द्वितीय पंचवर्षीय योजना।
ये इसका जो टेन्योर था वो पंद्रह सॉरी उन्नीस सौ छप्पन से लेकर इकसठ तक था और ये फिफ्टी नाइन में किया गया था स्थापना इसका। भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण यानी IRDA, insurance regulatory development authority, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? हैदराबाद। हैदराबाद। स्थापना कब हुआ था ये कई बार पूछा जाता है, उन्नीस सौ निन्यानवे। और इरडा को इस बार शायद रेगुलेट करने के मामले में कोई प्राइज भी मिला है, तो याद रखिएगा इनके बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? अप्रत्यक्ष कर इसमें सीमा शुल्क, सीमा शुल्क, ऑप्शन नंबर सी, ये जो है वो आ, अप्रत्यक्ष कर है। अच्छा, आप लोग बताइएगा जीएसटी किस प्रकार का टर, कर मतलब ये कर है? GST. Principle of economics, principle of economics पुस्तक के लेखक हैं मार्शल, मार्शल। और वेल्थ ऑफ नेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो एडम स्मिथ का है, वेल्थ ऑफ नेशन। भोरघाट दर्रा किन दो स्थानों के बीच का संपर्क मार्ग है? भोरघाट ये मिलेगा मुंबई से पुणे के बीच, मुंबई से पुणे के बीच भोरघाट। धारला निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? धारला सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र की, धारला ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी हो गई। पंचेश्वर परियोजना किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? पंचेश्वर परियोजना भारत और नेपाल के बीच है और साथ ही और भी योजना भारत और नेपाल के बीच है। एक तो शारदा है, शारदा, फिर कोसी, कोसी परियोजना लगा लो आगे, फिर है टनकपुर परियोजना, टनकपुर परियोजना। तो पंचेश्वर परियोजना, शारदा, कोसी और टनकपुर परियोजना, ये सब भारत और नेपाल के बीच है। भारत में कोयला भंडार के मामले में कौन सा राज्य अग्रणी है? तो कोयला भंडारण में झारखंड हो जाएगा अग्रणी, ऑप्शन नंबर सी। भारत सरकार ने राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा किस वर्ष की थी? राष्ट्रीय कृषि नीति 2000 में आया था, 2000, और इसमें अगले दो दशक में 4% वृद्धि करने का लक्ष्य था। 2022 तक है कृषि जो किसान है उसका आय दुगुना करना। दक्षिणी दक्षिणी सह्याद्री का निम्नलिखित में से सर्वोच्च शिखर कौन सा है? दक्षिणी सह्याद्री का केंद्रमुख नाम है उसका, केंद्रमुख, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा 8 राज्यों से होकर गुजरती है, इसका नाम याद होना चाहिए। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो यहाँ पे मणिपुर नहीं होगा, मणिपुर, ठीक ना। ये आठ राज्य सब याद रखिएगा। और जो टाइम जोन है भारत वाला वो 5 राज्य से होकर गुजरता है और कर्क रेखा 8 राज्य से। जावा सागर तथा हिंद महासागर को कौन सी जलसंधि जोड़ती है? सूडा जलसंधि। सूडा जलसंधि जावा सागर और हिंद महासागर को जोड़ती है।
किस महाद्वीप को मानव उत्पत्ति का केंद्र माना जाता है? मानव उत्पत्ति का केंद्र हो जाता है अफ्रीका। अफ्रीका। निम्नलिखित में से किस मृदा को क्षेत्रीय विस्तार भारत में सर्वाधिक है? किस मृदा का क्षेत्रीय विस्तार भारत में सबसे अधिक है? तो भारत में सबसे अधिक मिलेगा जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी यानी ऑप्शन नंबर सी। मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान ये मुझे मिजोरम में, मिजोरम। साथ ही वहाँ पे एक डम्फा, ये भी है डम्फा मुरलेन, एक, एक साथ याद कीजिए, डम्फा मुरलेन, ये दोनों कहाँ पे है? मिजोरम में है। विश्व ओजोन दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाते हैं? 16 सितंबर को मनाते हैं। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस। question नंबर 33 है, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? अंतरिक्ष कार्यक्रम हुआ था उन्नीस सौ बासठ में और इसरो का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में, डीआरडीओ का स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में, लेकिन जो अंतरिक्ष कार्यक्रम है वो हुआ था उन्नीस सौ बासठ। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में। अच्छा, मुख्यालय पूछा जा रहा है, ये हुआ था जेनेवा। जेनेवा में इसका मुख्यालय है और गै राइडर जो है इसके वो चेयरमैन है। उदय भूमि निम्न में से किस महापुरुष की समाधि स्थल है? Udaipuri, K R Narayan. K R Narayan. और ये भारत के मतलब जो राष्ट्रपति रह चुके हैं, दसवें राष्ट्रपति थे और उपराष्ट्रपति भी रहे थे, नौवें उपराष्ट्रपति और दसवें राष्ट्रपति। देश का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन सा है? सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है परमवीर चक्र। परमवीर चक्र और इसकी शुरुआत हुई उन्नीस सौ सैंतालीस से, उन्नीस सौ सैंतालीस से, और ये मेनली सैनिक को ही मिलता है। रेणुका झील जो भारत में रामसर आर्द्रभूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है का संबंध किस राज्य से है? यह है हिमाचल प्रदेश से। हिमाचल प्रदेश। आर्द्रभूमि दिवस हम लोग दो फरवरी को मनाते हैं, दो फरवरी। question नंबर थर्टी एट है, निम्नलिखित में से किस ट्रॉफी या कप का संबंध फुटबॉल से नहीं है? तो फुटबॉल से यहाँ पे जैसे मेयर्स कप है तो मेयर्स कप नहीं होगा। मेयर्स कप तो होता है किससे? मुक्केबाजी से। मुक्केबाजी से होता है मेयर्स कप, जबकि Durand, Rovers cup, Ashutosh cup ये सब फुटबॉल से संबंधित है। ओलंपिक ध्वज को सर्वप्रथम किस वर्ष फहराया गया था? ओलंपिक ध्वज को 1920 में फहराया गया था, 1920 बेल्जियम में फहराया गया था और इसका निर्माण जो है वो बोरोन पियर डी कार्बर्टी ने किया था। सूचना क्रांति के जनक के रूप में किन्हें जाना जाता है? सूचना क्रांति तो ये थे C Clarke, Arthur C Clarke, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है, आर्थर सी क्लार्क।
किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली तथा पुदुचेरी निर्वाचित सदस्य को शामिल किया गया है? यह था सत्तरवां संविधान संशोधन, सत्तरवां। और एक इकसठवां जो है ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हालांकि इसका तो सत्तरवां है, ठीक है। इकसठवां है कि जो राष्ट्रपति है इसको हटाने के लिए महाभियोग लगाया जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। question नंबर बयालीस, लोकसभा के बैठक को गणपूर्ति के अभाव में स्थगित करने का अधिकार किसे है? यह अधिकार है लोकसभा अध्यक्ष का, लोकसभा अध्यक्ष। question नंबर 43, किस अनुच्छेद के तहत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच पूर्णतः निषेध है? किस अनुच्छेद के तहत न्यायाधीशों द्वारा संसद की कार्यवाही की जांच पूर्णतः निषेध है? ये अनुच्छेद 122 कहता है। अनुच्छेद 122 की न्यायिक संसद की कार्यवाही की जांच नहीं किया जा सकता। question नंबर 44, भारतीय संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय का वर्णन किया गया है? तो यहाँ पे तीन प्रकार के, प्रस्तावना में तीन प्रकार का न्याय है, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। सामाजिक, आर्थिक और न्याय, ऐसा हम लोग पढ़ते हैं। तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, ये तीन न्याय है प्रस्तावना में। और स्वतंत्रता पांच प्रकार का है। निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के पहले सूचना एवं प्रसारण मंत्री थे? सरदार पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल पहले सूचना और प्रसारण मंत्री थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब आज़ाद हुआ था उसी टाइम से। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? मतलब अच्छा आगे दिया गया है, इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो पहला है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से लिया गया, जापान से। राज्यसभा सदस्यों का निर्वाचन दक्षिण अफ्रीका से। द्विसदन व्यवस्था ये ब्रिटेन से है, द्विसदन व्यवस्था ब्रिटेन। और समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से। तो यहाँ पे ये दोनों गलत हो गया, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। question नंबर 47 है, bihar में लोकसभा तथा राज्यसभा, तो लोकसभा का तो 40 सीट है और राज्यसभा का सीट है 16, यानी 40 और 16, ऑप्शन नंबर बी। केंद्र राज्य संबंधों पर गठित सरकरिया आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? सरकरिया आयोग का गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ तिरासी, ऑप्शन नंबर सी। और इसने अपना रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत किया था उन्नीस सौ सतासी में। इसका संबंध है राज्य और केंद्र से, केंद्र और राज्य से। question नंबर 49, बेरानवेवां संविधान संशोधन के तहत किन भाषाओं को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया? आठवीं अनुसूची में 22 क्षेत्रीय भाषा को शामिल किया गया, लेकिन बिरानवे संविधान संशोधन में उसमें डोगरी, बोडो, मैथिली और संथाली। तो डोगरी, बोडो, मैथिली और संथाली, मतलब चार लैंग्वेज ऐड किया गया था। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। और ये किस वर्ष हुआ था? 2003 में हुआ था। question नंबर 50 है, भारतीय राजनीति के इतिहास में अभी तक कुल कितनी बार दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई गई है? तो दोनों सदनों का संयुक्त बैठक तीन बार हुआ है। सबसे पहली बार हुआ था दहेज प्रतिबंध जो लगा था उन्नीस सौ इकसठ में उसमें। उसके बाद bank सेवा विधेयक जो उन्नीस सौ अठहत्तर में पारित हुआ था, राष्ट्रीयकरण बैंकों का हुआ था उसमें। और फिर आतंकवाद निवारण विधेयक 2002 में हुआ था। इस बार मतलब संयुक्त बैठक बुलाया गया था, यानी तीन बार हुआ। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु छः वर्ष या बासठ वर्ष, जो पहले कंप्लीट हो जाए। और सुप्रीम कोर्ट के लिए जो ये आयु है पैंसठ वर्ष है, और उच्च कोर्ट के लिए मतलब हाई कोर्ट बासठ वर्ष है। दल बदल जो कि दसवीं अनुसूची में है, ये अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ पचासी, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रीय हरित न्याय अधिकरण, इसका स्थापना कब हुआ था? 2010 में, और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? ये है नई दिल्ली में, नई दिल्ली। और आदर्श कुमार गोयल जो है इसके अभी वो अध्यक्ष है। विश्व का पहला परमाणु बिजली घर किस देश में स्थापित किया गया था? पहला परमाणु बिजली घर यह स्थापित हुआ था रूस में, रूस उन्नीस सौ चौवन में। जिस वर्ष हम लोग भारत रत्न देना शुरू किए थे वो परमाणु बिजली घर स्थापित कर रहा था। बारबरी और जमुनापुरी किसकी नस्लें हैं? जमुनापुरी से तो टिक कर सकते हैं बकरी का, बकरी का, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। आगे प्रश्न पे आते हैं, question number fifty five fifty six होगा। किसी घर में लगे बिजली बल्ब 200 वाट और 200 वोल्ट और 100 वाट का लिखा हुआ है, उसमें प्रतिरोध कितना होगा? तो प्रतिरोध निकालने के लिए जो रेसिस्टेंस होता है, रेसिस्टेंस वो होता है वी स्क्वायर बाई पी। तो वी स्क्वायर यहाँ पे क्या है, दो, दो सौ मल्टीप्लाई दो सौ और नीचे में हंड्रेड, तो जीरो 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 कट गया, यानी चार सौ, चार सौ ओम। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका सही हो जाएगा। पेड़ पौधे की टहनियों को हिलाने से फूल पत्ते का गिरना न्यूटन के किस नियम से आता है? तो उसमें कहता है पत्ते अपना अवस्था बनाए रखना चाहता है और पेड़ हिलता है तो उसके कारण पत्ती क्या होता है, गिर जाता है। ये जड़त्व का भी नियम हुआ, तो यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पहला नियम। न्यूटन का पहला नियम यही कहता है कि वस्तु जिस अवस्था में है वो उसी अवस्था में रहना चाहेगा। question नंबर 58 है, प्रकाश का वेग कितना होता है? तो ये तो तीन लाख मीटर पर सेकंड होता है, यानी पावर आठ आपको याद रखना है, तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड। और इसका खोज किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, ये किया था रोमर, नाम नहीं भूलिएगा, रोमर। प्रकाश का चाल जो है इसका खोज किसने किया था? रोमर ने किया था सोलह सौ छिहत्तर में।
रॉकेट किसके संरक्षण नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट कार्य करता है रैखिक संवेग, रैखिक संवेग संरक्षण के नियम पर या फिर न्यूटन का तीसरा नियम पर। सेविंग ब्रश के रेशे का आपस में चिपक जाना, ये होता है पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव यानी option number D surface tension. Question number 61, Fleming के दाएँ हाथ के नियम के प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो प्रेरित धारा, प्रेरित धारा का पता लगाने के लिए फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम का प्रयोग किया जाता है। फोटॉन का खोज किनके द्वारा किया गया था? ये अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा। फोटॉन का खोज अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा किया गया था। फोटॉन का भार और द्रव्यमान जो होता है वो शून्य होता है फोटॉन। किसी तत्व का रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन निर्धारित करता है? इलेक्ट्रॉनिक संख्या, जो इलेक्ट्रॉन का नंबर होता है वो कई बार हम जिक्र कर चुके हैं। रासायनिक गुण उसके बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होता है उस पर, तो इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा में ही होता है तो उसका संख्या पे डिपेंड करता है। निम्नलिखित में से कौन लोहे का सबसे शुद्ध रूप है? यानी रोट आयरन, पिटवा लोहा, पिटवा लोहा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका सही हो जाएगा, जिसमें कार्बन काफ़ी हो, कम होता है, 0.4 से लेकर 0.6% या 8% कहीं कहीं लिखा होता है, तो उतना होता है। और फिर सबसे ख़राब होता है ढलवा लोहा, उससे भी होता है जो आप चापाकल सब देखते हो कि वो ढलवा लोहा ही होता है, उसमें कार्बन काफ़ी अधिक मिलाया जाता है कठोर बनाने के लिए। पीतल निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? पीतल मिश्रण है तांबा और जस्ता का, तांबा और जस्ता का मिश्रण है पीतल। और कांसा किसका मिश्रण है? कांसा जो होता है ब्रॉन्ज जिसको कहते हैं, तांबा और टीन का, तांबा और टीन का। समुद्र में गोताखोरी करते समय गोताखोर ऑक्सीजन के साथ किस गैस का प्रयोग करता है? यहाँ पे होता है हीलियम, हीलियम का। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा। गोताखोर ऑक्सीजन के साथ साथ हीलियम गैस भी अपने साथ ले जाता है। सुक्रोज के जल अपघटन से किसका निर्माण किया जाता है? सुक्रोज के जल अपघटन से ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी ए और सी दोनों सही है। निम्नलिखित में से किसका वैज्ञानिक नाम ओरेजा एस्टिवा है? ओरेजा एस्टिवा होता है धान का, धान का। चना का क्या होता है? चना, अच्छा मटर अलग होता है ना, मटर का काफ़ी अधिक पूछा जाता है। मटर, मटर का होता है पीजम एस्टिवम, पीजम एस्टिवम। मनुष्य का होमोसेपियंस, गाय का बोस इंडिकस और धान का अभी पढ़े ओरेजा एस्टिवा। उसके बाद जो भी राष्ट्रीय है वो अधिक पूछा जाता है, जैसे कि मोर का पावो क्रिस्टेटस, कमल फूल का नीलम्बो कुछ होता है, तो ये सब थोड़ा याद कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन ग्रेमिनेसी कुल का पौधा नहीं है? ग्रेमिनेसी कुल का इसमें नारियल नहीं होगा, नारियल नहीं है, जबकि जौ, मक्का, ज्वार इसमें आता है।
नारियल जो है वो पलमी कुल का है, पलमी कुल का। question नंबर सेवेंटी है, एमाइलेज एंजाइम का स्राव किसके द्वारा होता है? एमाइलेज एंजाइम का स्राव होता है अग्नाशय के द्वारा, अग्नाशय, ऑप्शन नंबर ए। वृक्क का बाहरी तथा भीतरी भाग को क्रमशः क्या कहते हैं? वृक्क का बाहरी होता है कार्टेक्स, कार्टेक्स और भीतरी होता है मेडुला। वृक्क का जो बाहरी पार्ट होता है उसको हम क्या कहते हैं? कार्टेक्स और भीतरी पार्ट को मेडुला। किस विटामिन का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल है? रासायनिक नाम टेकोफेरॉल होता है विटामिन ई का, विटामिन ई टेकोफेरॉल, यानी ऑप्शन नंबर सी। मलेरिया परजीवी की निम्न में से कौन सी अवस्था संक्रामक है? मलेरिया परजीवी की निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था संक्रामक है? तो वो है स्पोरोजोइट, स्पोरोजोइट। बायोलॉजी के प्रश्न थोड़े हार्ड आते हैं bihar वाले एग्जाम में, आप किसी भी एग्जाम का देखो। चर्चित पुस्तक platform scale for a past pandemic world के लेखक कौन है? Platform scale for a past pandemic world, इसके लेखक हैं संगीत पॉल चौधरी, संगीत पॉल चौधरी, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही हो जाएगा। आगे प्रश्न पे आते हैं। हाल ही में, वन मिनट, हाल ही में किस राज्य में जलाभिषेकम अभियान की शुरुआत की गई? जलाभिषेकम शुरुआत किया मध्य प्रदेश ने, मध्य प्रदेश जलाभिषेकम अभियान। विजय हजारे ट्रॉफी 2021 के विजेता कौन है? विजय हजारे ट्रॉफी मुंबई, मुंबई। और ये अभी तक पांच बार ये ट्रॉफी जीत चुके हैं। अच्छा सॉरी माफ़ कीजिएगा, सबसे अधिक बार जो है वो तमिलनाडु जीता है पांच बार, इस बार जीता है मुंबई। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो 2021 का आया उसमें भारत का स्थान एक सौ उनचालीस है, एक सौ उनचालीस है। और ये जारी कौन करता है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट? ये जारी करता है यूनाइटेड वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, नाम ही है उसका, United Nation World Happiness Report जारी करता है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट। भारत का स्थान एक सौ उनचालीस। विश्व गौरैया दिवस ये मनाते हैं हम लोग बीस मार्च को, बीस मार्च को विश्व गौरैया दिवस। 2021 का थीम था I love sparrow, I love sparrow. हाल ही में तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी? तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, option number C यहाँ पे सही है। दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? कर्नाटक करेगा, कर्नाटक यानी ऑप्शन नंबर डी। इथेनॉल नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? इथेनॉल नीति शुरू किया है कर्नाटक, कर्नाटक। question नंबर 82 है, हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को फिल्म आर्काइव्स पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? अमिताभ बच्चन को, अमिताभ बच्चन। किस देश ने ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल सहित रक्षा सामग्री की आपूर्ति के लिए भारत के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? फिलीपींस कर रहा है, फिलीपींस वो खरीदेगा एक्चुअली। हाल ही में की गई घोषणा के अनुसार भारत का पहला भूतापीय विद्युत परियोजना किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? लद्दाख में किया जाएगा, लद्दाख भूतापीय विद्युत परियोजना।
भारत का पहला स्वदेशी नाइन एम एम मशीन पिस्तौल को विकसित किसके द्वारा किया गया? डीआरडीओ और भारतीय सेना। डीआरडीओ और भारतीय सेना। question नंबर 86 है, किस देश ने जनवरी 2021 में ओपन स्काई संधि से अपना संबंध तोड़ने की घोषणा की है? ओपन स्काई संधि से अमेरिका अपना संबंध तोड़ेगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। किस राज्य ने जनवरी 2021 में अपना पहला राजकीय पक्षी महोत्सव कलरव का आयोजन किया? कलरव वेरी इंपॉर्टेंट, जमुई में हुआ, bihar, ऑप्शन नंबर ए। उद्योग सॉरी केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ। हाल ही में सत्यपॉल की मृत्यु हो गई, उनका संबंध किससे था? सत्यपॉल एक फैशन डिजाइनर थे, फैशन डिजाइनर, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है, तमिलनाडु के थे। question नंबर नाइन्टी है, one nation one ration card लागू करने वाला भारत का पहला संयुक्त रूप से कौन होगा? कौन सा राज्य संयुक्त रूप से किया? तो राजस्थान और कर्नाटक, राजस्थान और Karnataka, one nation one ration card. अच्छा, वन स्कूल वन आईएएस किसने शुरू किया? One school one IAS, south India का ही स्टेट है, कमेंट बॉक्स में बताइए। डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? मलेरिया मुक्त हुआ अल सल्वाडोर, और चीन भी हुआ, तो चीन ऑप्शन में नहीं है, यहाँ पे अल सल्वाडोर होगा। और ये बिटकॉइन को ऑफिशियल करेंसी जारी कर दिया ये, ताकि वहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो सके, अल सल्वाडोर। सिक्सटी सेवनवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 के तहत किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का खिताब दिया गया? छिछोरे को, छिछोरे, ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है। निम्नलिखित में से कौन सा देश जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी करेगा? 2023 का मेजबानी करेगा भारत, भारत। और अभी जो 21 का था, ये तो हालांकि भारत है, चलो 21 वाला क्या इटली, अभी जो हुआ था 21 वाला इटली। 2022 वाला कौन करेगा? इंडोनेशिया, इंडोनेशिया 2022 वाला, और 23 वाला अपना भारत। question नंबर 94, केंद्र सरकार किस संस्था के सहयोग से गेमिंग और अन्य संबंधित क्षेत्रों में उत्कृष्टता केंद्र बनाएगी? ये बनाया जाएगा आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी बॉम्बे। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एससी एसटी छात्रों के लिए एक सौ कर, एक सौ एक करोड़ रुपए की छात्रवृत्ति स्वीकृति की है? ये किया गया ओडिशा में, ओडिशा, यानी ऑप्शन नंबर डी। दस वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु की तीन गुनी थी। अच्छा, यहाँ से मैथ के प्रश्न आ रहे हैं, ठीक ना, तो चार प्रश्न होंगे मैथ के। दस वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु की तीन गुनी थी, ठीक है। दस वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु की दोगुनी हो जाएगी, तो वर्तमान में पुत्र की आयु क्या होगी? देखिए, ऐसे प्रश्नों को आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग आसानी से हैंडल कर सकते हैं। जैसे कि लिखा है वर्तमान में पुत्र की आयु, वर्तमान में पुत्र की आयु बीस वर्ष है मान लीजिए, क्योंकि एक्स से भी बनाएंगे ना थोड़ा लेंदी होगा। तो दस वर्ष पहले की बात की जा रही है, दस वर्ष पहले इसका आयु कितना होगा, दस वर्ष होगा, ठीक। पिता की आयु जो है पुत्र की आयु की तीन गुनी है, तो मतलब पिता का आयु कितना हो जाएगा, तीस वर्ष हो जाएगा। फिर लिखा है दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद यानी बीस वर्ष हो गया, नहीं सॉरी वर्तमान में हो गया ना बीस वर्ष, दस वर्ष बाद तीस हो जाएगा, तीस हो जाएगा। पिता की आयु उसकी आयु का दुगुना हो जाएगा, अगर इसमें अगर हम साठ हो जाएगा ना ये, क्योंकि सॉरी पचास होगा, नहीं समझा। देखिए तीस था पहले, वर्तमान में क्या हो जाएगा चालीस, फिर दस साल के बाद क्या हो जाएगा पचास, तो ये तीस का दुगुना हुआ नहीं हुआ, तो यानी ये ऑप्शन आपका क्या हो गया, गलत हो गया। अब इस ऑप्शन को पकड़िए, तो पहले कितना आयु होगा बीस, और अब इसका आयु होगा मतलब पिताजी का आयु साठ। फिर दस साल के बाद की बात करेंगे तो ये हो जाएगा चालीस और ये हो जाएगा अस्सी। देखिए ये मिल गया, तो दुगना हो गया ना ये, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी ऐड किया है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। एक्स मान के बनाओगे तो ये और लेंदी होगा और टाइम लगेगा। चलिए आगे प्रश्न पे आते हैं। question नंबर 97, किसी वस्तु को ग्यारह सौ में बेचने से प्राप्त लाभ उस वस्तु को पाँच सौ में बेचने से प्राप्त की हानि का दुगुना है, ठीक है। तो उसका क्रय मूल्य निकालना है। तो इसमें हम एक चीज़ कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिखा है कि पाँच सौ रुपया में बेचने से उसको दुगुना हानि होता है, तो मान लेते हैं कि लाभ एक्स हुआ था और हानि इसका टू एक्स हो रहा है, ठीक। ये लाभ हुआ और ये हानि हुआ, क्योंकि हानि से दुगुना है तो दुगुना कर दिया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पाँच सौ में अगर हम इसका हानि ऐड कर दें तो क्रय मूल्य निकल जाएगा, फिक्स प्राइस जो होता है। और इधर ग्यारह सौ में से ग्यारह सौ में अगर टू एक्स माइनस कर दें तो ये बराबर हो जाएगा दोनों, क्योंकि यहाँ पे फ़ायदा हो रहा था यहाँ पे नुकसान हो रहा था, इसको सॉल्व कर दीजिए। तो ये एक्स यहाँ पे इधर आ जाएगा माइनस में और ये इधर माइनस में आ जाएगा, तो ये सोलह सौ हो जाएगा और is equal to minus three x है, तो सोलह सौ ही होगा ना। अच्छा ये इधर माइनस में जाएगा और प्लस में है तो माइनस होगा, सॉरी। ग्यारह में से पाँच जाएगा तो क्या हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, और इधर क्या हो जाएगा माइनस थ्री एक्स है तो माइनस माइनस तो कट ही गया, यानी two hundred. X is equal to क्या हो गया टू हंड्रेड। तो पूछा क्या जा रहा है कि क्रय मूल्य निकालना है आपको, तो आप फाइव हंड्रेड में क्या करोगे टू हंड्रेड ऐड करोगे यानी सेवन हंड्रेड। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका सही है। question नंबर नाइन्टी एट, छः आदमी किसी काम को सोलह दिनों में पूरा करते हैं, उससे दुगुना कार्य को आठ दिन में पूरा करने के लिए। देखिए काम इस वाले में ये होता है, मतलब जितना आदमी है ना, दिन है और काम कितना कर रहा है, वन काम कर रहा है। अब काम करना है दो, तो दो इस साइड करते हैं, ठीक है ना। दिन लगाना है आठ, आदमी करने हैं एक्स, बस हो गया। मतलब आठ प्लस एक्स होगा तो हम बाद में अपना कर लेंगे वो। यहाँ पे आठ है, आठ को दो से काटिए सोलह, मल्टीप्लाई कर लीजिए, चार चौबीस हो गया। पहले से कितने आदमी थे, छः आदमी थे, तो छः माइनस कर दीजिए इसमें से, यानी अठारह आदमी। ऑप्शन नंबर सी, अठारह आदमी इसको और लगाने होंगे। ये फार्मूला होता है कि एम एक साइड रखिए एम वन, काम कितना है आ, वो उधर रखेंगे, काम वर्क वाला वन इधर रखेंगे, टाइम इधर रख सकते हैं, और भी कुछ है तो वो यहाँ पे लिख सकते हैं, वर्क टू यहाँ पे लिखना है और फिर इधर एम टू और टी टू करते हैं, यही फार्मूला होता है। फार्मूला क्या होता है, बनाया गया है फार्मूला सब। question नंबर 99, एक विद्यार्थी अपने घर से विद्यालय पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाने पर छः मिनट की देरी से पहुंचता है। अगर वो पाँच किलोमीटर के स्पीड से जा रहा है तो वो उसको टाइम कितना लगता है, छः मिनट लेट लगता है। यदि छः के स्पीड से जा रहा है तो वो चार मिनट पहले पहुंच जाता है। इसमें अधिक लगाना नहीं है तो दिमाग, इसमें क्या करना है कि जो आपका किलोमीटर का डिफरेंस है ना, जैसे कि यहाँ पे पाँच किलोमीटर प्रति, यहाँ पे छः किलोमीटर प्रति स्पीड से है, तो उसको मल्टीप्लाई कीजिए, छः मल्टीप्लाई पाँच और नीचे में इसी का छः माइनस पाँच, और सेम ऐसे ही करना है यहाँ पे मिनट और ये मिनट, यानी छः मल् छः प्लस चार, सॉरी छः प्लस चार और नीचे में साठ। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, ये तीस हो गया, ये वन हो गया, तीस बाई वन और गुने दस बाई साठ, ये दो से कट गया, ये पाँच से कट गया, यानी पाँच। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही हो जाएगा। लास्ट question है, एक तांबे से बने गोले का व्यास नौ सेंटीमीटर, व्यास है तो आर क्या हो जाएगा चार पॉइंट पाँच। इसे दो सेंटीमीटर व्यास वाला लंबा तार बनाया गया तो इस तार की लंबाई कितनी होगी। देखिए तार है मतलब ये बेलनाकार है, ठीक ना, ये बेलनाकार से मतलब हो गया इसका। अच्छा अच्छा गोला यहाँ पे लिखा गया, माफ़ कीजिएगा फिर से। एक तांबे की तार गोला है और व्यास इसका दिया गया है, तो आप इसका निकाल लीजिए आयतन, यानी क्या होता है इसका आयतन four by three pi r cube, four by three pi रहने देते हैं, और आर क्यू में nine by two multiply nine by two multiply nine by two, यही होगा। अब आगे दिया गया कि तार का व्यास जो है वो अब बनाया जाएगा उसका बेलन, तो जिसमें दो सेंटीमीटर व्यास है, त्रिज्या क्या हो जाएगा वन, तो इससे डिवाइड देना होता है। इसका एरिया क्या होता है, मतलब जो आयतन क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो आर स्क्वायर होगा और आर तो वन ही है ना, वन ही हो जाएगा, और एच हमको निकालना ही है तो एच वैसे ही रहने देते हैं, पाई पाई कट ही जाएगा। इसको अब सॉल्व कर लेना है हमको, ये तीन से काटेंगे तो नौ हो जाएगा, यानी ओवरऑल दो सौ तैंतालीस बाय नीचे में कुछ है ही नहीं, ये वाला टू एक आ जाएगा क्योंकि दो तो कट जाएगा, ये टू आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक सौ इक्कीस दशमलव तीन, एक सौ इक्कीस दशमलव पाँच है तो यही हो जाएगा एक सौ इक्कीस दशमलव पाँच। ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। देखिए मैथ के प्रश्न दो यहाँ पे हमको हार्ड लगे, थोड़ा हार्ड था, बहुत अधिक हार्ड नहीं था, तो मतलब एग्जाम अगर टाइम मिले तो आप लोग बना सकते हैं। जैसे कि एक question इसमें हार्ड था। खैर आपको इसमें से कितना स्कोर मिला, कितना question आसान लगा, कितना question टफ लगा, किस पार्ट में कठिन लगा, ये जरूर बताइएगा, ताकि हम कोशिश करेंगे LUCENT का वो पार्ट का वीडियो आप लोगों को शेयर कर दें ताकि आप लोग वो देख पाएँ। तो यहाँ सेशन को एंड करते हैं, थोड़ा शेयर वेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और अभी हम bihar daroga के लिए प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। तो ये eduteria का बुक है, वॉल्यूम 2 वाला, और इसमें हमने सेट नंबर 1 से लेकर 3 तक कर लिया था। अभी सेट नंबर 4 करेंगे। और अब तो एग्ज़ाम के लिए कम दिन बचा है, फिर भी सेट कौन से बुक से करें ये question बहुत लोग पूछते हैं। तो देखिए, कोई भी बुक हो, सेट जो है ना, स्टार्टिंग का 4-5 सेट जो होता है हर एक बुक का अच्छा ही होता है, क्योंकि उसमें पूरा एफिशिएंट लगाया गया होता है, जैसे मैंने देखा है। तो स्टार्टिंग का 4-5 सेट हर एक बुक का देखोगे आप अच्छा ही मिलेगा और एग्जाम में वो आपको हेल्प करेगा। तो चलिए अभी ये चौथा सेट शुरू करते हैं। 2 आवर का होता है। आप इसमें कितना स्कोर कर पाते हैं 100 question में, कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा। पहला प्रश्न है, कौन कृषि उत्पादों पर न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण करता है? जो एमएसपी होता है वो निर्धारण कौन करता है? वो करता है सीएसीपी। इसका आपको मुख्यालय जो है न्यू दिल्ली में मिलेगा और स्थापना हुआ था 1965 में। यही करता एमएसपी का निर्धारण। भारत में दूध की उत्पादकता को बढ़ाने के उद्देश्य से ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? दुग्ध उत्पादन से है और ये हुआ था 1970 में। 1970। डॉक्टर वर्गीज कुरियन का नाम याद रखिएगा, इन्हें इसका जनक कहा जाता है। जैसे हरित क्रांति का जनक किन्हें कहा जाता है? स्वामीनाथन को। और ये छियासठ सड़सठ में आया था, उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति आया था। उसी तरह दूध की क्रांति जो होता है वाइट फ्लड, वो आया था 1970 में। भारतीय जीएसटी मॉडल किस देश के उपभोग वैट मॉडल पर आधारित है? जो भारत में जीएसटी मॉडल है वो किस देश पर आधारित है? Canada. Canada. Option number C. निम्नलिखित में से मुद्रा के किस रूप को संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है? संकीर्ण मुद्रा हो जाएगा एम वन टाइप का मुद्रा। एम वन क्या होता है? संकीर्ण होता है और इसकी तरलता सबसे अधिक होता है। तरलता जो होता है वो सबसे अधिक होता है। वहीं अगर बात करें दूसरे की एम टू, तो ये भी संकीर्ण होता है पर एम वन से कम होता है, ठीक ना। एम फोर तक का होता है इसमें, तो सबसे तरल वो हुआ, उसे धीरे धीरे ये कम होता चला जाएगा। संकीर्ण मुद्रा इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो हम निवेश करते हैं ना, दूसरे जगह निवेश करते हैं, उसमें इसका जो क्या बोलते हैं उसको कैपेसिटी कह सकते हैं, वो काफ़ी कैपेसिटी नहीं, मतलब उसमें उसका वर्चस्व कह लो वो काफ़ी कम होता है, बहुत कम होता है ये, इसीलिए उसको संकीर्ण कहा जाता है, लिमिटेड होता है। question नंबर 5, सेट निम्नलिखित में से किस देश के स्टॉक एक्सचेंज का नाम है? सेट है थाईलैंड का, थाईलैंड। जबकि ताइवान का क्या है? ताइवान का होता है तेन, राजधानी ताइवान का ताइपे है।
यहाँ पे ब्राज़ील है, ब्राज़ील का जो स्टॉक एक्सचेंज है तो इसका Rio de Janeiro stock exchange कहा जाता है और जर्मनी वाले का फ्रैंकफर्ट कहा जाता है। जबकि कुछ जो इम्पोर्टेंट पूछा जाता है जिसमें जो जापान है उसका निक्की है, कई बार पूछा गया प्रश्न है। भारत का पता होना चाहिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है। भारत में पहला परमाणु परीक्षण कब किया गया था? पहला परमाणु परीक्षण 1974 में किया गया था, 1974 में 18 मई को, 18 मई 1974, ऑप्शन नंबर सी। और इसमें प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था, ये भी याद रखिएगा। विश्व वानिकी दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व वानिकी दिवस मनाते हैं 21 मार्च को, 21 मार्च। आगे कंगोर कांगोर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? कांगोर घाटी मिलेगा छत्तीसगढ़ में, कांगोर घाटी छत्तीसगढ़। निम्नलिखित में से कौन संकटापन्न प्रजाति जो इंडेंजर्ड स्पीसीज है उसका उदाहरण इसमें से नहीं है? तो डोडो पक्षी नहीं है डोडो, जबकि कस्तूरी मृग, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और बाघ ये सब इंडेंजर्ड आता है। और ये तो पूरी तरह से मतलब वो डोडो जो है ना वो विलुप्त होने के कगार पे हो गया है डोडो, तो इसको याद रखिएगा। और साथ ही जो ये जो मतलब स्पीसीज है इसका नाम लिखा जाता है एक रेड डाटा बुक में, रेड डाटा बुक। प्रश्न आएगा कि रेड डाटा बुक का संबंध किससे है, तो उसमें इंडेंजर्ड जो स्पीसीज होता है उसका लिस्ट होता है वो। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये मिलेगा आपको नैरोबी, केन्या की राजधानी नैरोबी में, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म के बाईसवें तीर्थकर हैं? जैन धर्म के बाईसवें तीर्थकर Arishtanemi, Arishtanemi, option number C यहाँ पे सही होगा। और महावीर स्वामी जो थे वो चौबीसवें तीर्थकर थे। अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार श्रीलंका में भी किया था, इसका प्रमाण किस साहित्य से प्राप्त होता है? ये मिलेगा आपको दीपवंश से भी और महावंश से भी, यानी आंसर यहाँ पे डी था कि ए और बी दोनों। धन्वंतरी तथा कालिदास निम्नलिखित में से किसके दरबार में रहते थे? धन्वंतरी तथा कालिदास जो थे चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे, चंद्रगुप्त द्वितीय। और चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में एक यात्री आया था जिसका नाम था फाहियान, फाहियान। question नंबर फोर्टीन है, किस इतिहासकार ने बहादुर शाह को शाह ए बेखबर कहकर पुकारा था? शाह ए बेखबर था खफी खां, खफी खां। question नंबर फिफ्टीन, चौसा का युद्ध कब हुआ था? चौसा का युद्ध 26 जून, 26 जून 1538, हालांकि उनचालीस में हुआ था, 26 जून ही था, 26 जून पंद्रह चौसा का युद्ध 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस और ये हुमायूं और शेर शाह के मध्य हुआ था। हुमायूं और शेर खां, जिसमें हुमायूं मतलब हार गया था और शेर खां जीत गया था और दिल्ली के सिंहासन पर बैठा था। तो चौसा का युद्ध काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस। बंगाली भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र निम्नलिखित में से कौन सा था? तो दिग्दर्शन, दिग्दर्शन ये बंगाली भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र था दिग्दर्शन। ये प्रकाशित कब हुआ था? 1826 में, 1826। और अगर पूछते हिंदी में कौन सा पत्र प्रकाशित हुआ था सबसे पहले, तो हिंदी में प्रकाशित था उदंड मार्तंड, उदंड मार्तंड। रेले कमीशन का गठन किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान किया गया था? रेले कमीशन ये किया गया था लॉर्ड कर्जन के टाइम में, लॉर्ड कर्जन के टाइम में 1902 ईस्वी में, लॉर्ड कर्जन के टाइम में। ब्रोकन विंग पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? ब्रोकन विंग ये है Sarojini Naidu, Sarojini Naidu, option number B. Ahmedabad mill मजदूर हड़ताल के बाद मिल मालिकों के द्वारा कितने प्रतिशत बोनस देना स्वीकार कर लिया गया था? ये था पैंतीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत, option number D. Indian society संगठन की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? इंडियन सोसाइटी ये आनंद मोहन बोस ने किया था। आनंद मोहन बोस कब किया था? 1872 में इंडियन सोसाइटी का गठन। निम्नलिखित में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन गांव में संपन्न हुआ था? गांव में संपन्न हुआ था पचासवां अधिवेशन, पचासवां अधिवेशन गांव में संपन्न हुआ था। ये फैज, ये मतलब जो बंगाल का एक गांव था फैजपुर, इसमें हुआ था और इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे, जवाहरलाल नेहरू। पचासवां अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ सैंतीस। किस संधि के द्वारा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त किया गया था? तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी और उसके बीच इस युद्ध को समाप्त किया गया था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था 1790 से लेकर बिरानवे तक, जिसमें अंग्रेज और टीपू सुल्तान के बीच हुआ था। तो टीपू सुल्तान इसमें हार गया था। अंग्रेज की तरफ से जो मतलब वायसराय था उस टाइम में, हालांकि उस टाइम वायसराय नहीं होगा, गवर्नर जनरल होगा, वो था लॉर्ड कॉर्नवालिस, क्योंकि 1790 की बात है। अठारह सौ, अठारह सौ जो कौन सा था, अठारह सौ चौवन या छप्पन, हाँ अठारह सौ छप्पन के बाद क्या हुआ, आ, वो इस वर्ष जजिया कर को पुनः लागू किया गया था। तो जजिया कर को समाप्त किया था अकबर ने, ठीक ना, और पुनः लागू मतलब उसको फिर से लागू किया था औरंगजेब ने। तो औरंगजेब किया था सोलह सौ नवासी में, सोलह सौ नवा, सोलह सौ उनासी हुआ, मतलब सेवेंटी नाइन, इसके बाद अस्सी होता है, सेवेंटी नाइन।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व इलाहाबाद में किसके द्वारा किया गया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व इलाहाबाद में किया गया था लियाकत अली खान के द्वारा, लियाकत अली के द्वारा, जिसमें काफ़ी लोग मारे गए थे। question नंबर 25, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किसने नाइट की उपाधि को वापस कर दिया था? नाइट की उपाधि जलियांवाला बाग हुआ था कब था? 1919 में, 1919 में, और नाइट का उपाधि मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को, रविंद्रनाथ टैगोर को। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या होगा? सी यहाँ पे सही था। अच्छा, महात्मा गांधी ने भी एक उपाधि वापस किया था, उसका नाम क्या था? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। प्रथम विश्व कप हॉकी का आयोजन किस वर्ष किया गया था? हॉकी का आयोजन हुआ 1971 में, 1971। ऑप्शन नंबर सी। संयुक्त राष्ट्र के प्रथम महासचिव ट्रिगवेली का संबंध किस देश से था? ट्रिगवेली का संबंध था नॉर्वे से, नॉर्वे, जिसकी राजधानी है ओस्लो। विश्व प्रसिद्ध, वन मिनट, विश्व प्रसिद्ध अभिनेत्री वैजयंती माला का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से था? वैजयंती माला का संबंध जो है भारतनाट्यम से है, भारतनाट्यम। साथ ही भारतनाट्यम के कुछ प्रमुख जो कलाकार हैं यामिनी कृष्णमूर्ति, एस के सरोज, लीला सैमसन, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। question नंबर 29 है, निम्नलिखित में से किसका मिलान सही नहीं है? एक गलत है, मतलब ये समाधि स्थल है और इधर जो महापुरुष हैं वो है। तो पहला है महात्मा गांधी, इनका है राजघाट, बिल्कुल सही है, महात्मा गांधी राजघाट। ज्ञानी जैल सिंह एकता स्थल, ज्ञानी जैल सिंह एकता स्थल। मोरारजी देसाई अभय घाट, मोरारजी देसाई अभय घाट। शंकर दयाल शर्मा कर्मभूमि, शंकर दयाल शर्मा इसका है कर्मभूमि, कर्मभूमि। question नंबर 30, भारत ने मंगलयान का सफल प्रक्षेपण किस लॉन्च वाहन के द्वारा किया था? ये सफल प्रक्षेपण की बात है, तो ये P S L V X L C twenty five से किया था, P S L V X L C twenty five और इसरो ने किया था। और जो असफल हुआ वो एम के थ्री करके था, ठीक ना, बाहुबली एम थ्री था, तीन लाइन उसमें होगा। अधिकतम जैव विविधता वाला प्रदेश और उसमें जो पी एस एल वी वो जी एस एल वी था। अधिकतम जैव विविधता वाला प्रदेश निम्नलिखित में से किस प्रकार का होता है? तो ये मेनली आपको मिलेगा उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय। question नंबर 32 है, ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ क्या होता है? ग्रीन हाउस प्रभाव होता है वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का विपासन। वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का विपासन ही क्या होता है? ग्रीन हाउस प्रभाव, जिससे टेम्परेचर क्या होगा? इंक्रीज होगा।
निम्नलिखित में से कौन गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है? गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत जो है परमाणु ऊर्जा नहीं होगा, जबकि ज्वारीय शक्ति जो टाइडियल एनर्जी होता है वो, सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा, ये सब क्या है, गैर परंपरागत ऊर्जा है। देशों के विभिन्न समूहों में किसके साथ अरुणाचल प्रदेश की सीमाएं लगती है? यानी सिंपल शब्दों में कहें तो अरुणाचल प्रदेश का सीमा किन किन देशों के साथ टच करता है? तो वो एक तो हो जाएगा भूटान, फिर भूटान के बाद ऐसे होता है ना, भूटान के बाद चीन और फिर इधर म्यांमार। तो भूटान, चीन, म्यांमार भी ढूंढो, भूटान, चीन, म्यांमार। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र कौन सा है? प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र है Cochin, Cochin, option number B. Chhibro पन बिजली परियोजना किस नदी पर है? छिबरो घाघरा पे मिलेगा आपको, घाघरा। और ये जो परियोजना है वो उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश। कपास के उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? कपास उत्पादन में तीसरे स्थान पर भारत आता है, तीसरे स्थान पर, ऑप्शन नंबर सी। पहले स्थान पे चीन आ जाता है, चीन। भारत में सीमा सड़क संगठन जो बी आर ओ है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बासठ। शिपकिला दर्रा किस राज्य में है? शिपकिला दर्रा मिलेगा हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश। question नंबर फोर्टी है, नेपाल हिमालय का विस्तार किन दो नदियों के बीच तक है? नेपाल हिमालय का विस्तार ये काली से तीस्ता तक है, काली से तीस्ता। भारतीय संविधान के संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय किसने कहा? जो संवैधानिक उपचार है उसको आत्मा हृदय कहा भीमराव अंबेडकर ने। भीमराव अंबेडकर हालांकि ऑप्शन में नहीं है तो आंसर बन जाएगा डी। और सबके द्वारा जो प्रस्तावना है उसको कहा गया था, तो ऑप्शन यहाँ पे डी हो गया। पंचायत चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? पंचायत चुनाव ये राज्य सरकार करती है, राज्य सरकार, यानी option number C, option number C. अच्छा, अभी bihar में चुनाव हुआ है, पंचायत चुनाव, तो वो कितने चरण में हुआ है ये आप लोग थोड़ा याद रखिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, क्योंकि ये प्रश्न आने की संभावना अधिक है। question नंबर फोर्टी थ्री, आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? आर्थिक नियोजन है समवर्ती सूची का, और समवर्ती सूची लिया कहाँ से गया है? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया। अशोक मेहता समिति या कमेटी जिसने पंचायती राज के कार्यप्रणाली का पुनरीक्षण किया, ने किस व्यवस्था की संस्तुति दी? ये द्विस्तरीय था, द्विस्तरीय, लेकिन वर्तमान में जो पंचायती राज है वो त्रिस्तरीय है, और अशोक मेहता समिति जो था वो द्विस्तरीय कहा था।
आगे प्रश्न पे आते हैं 45, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण की संकल्पना किस देश के संविधान से लिया गया? तो न्यायिक पुनरीक्षण लिया गया अमेरिका के संविधान से, अमेरिका। साथ ही वहाँ से मौलिक अधिकार और राष्ट्रपति पर जो हम लोग महाभियोग लगाते हैं अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत, तो वो भी हमने कहाँ से लिया है? अमेरिका से ही लिया है। संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो ये पांचवी अनुसूची, पांचवी अनुसूची, ऑप्शन नंबर सी। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेश के लिए कितना सीट आरक्षित है? लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए ये हो जाएगा 20, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। और जो राज्य से है उसके लिए होता है 530। कुल मिला के कितना हो गया? 550, और फिर दो होता है राष्ट्रपति के द्वारा, यानी कुल पाँच सौ बावन। पूरा याद रखिएगा। बंधुआ मजदूर अधिनियम को संसद ने किस वर्ष पारित किया था? बंधुआ मजदूर उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर। question नंबर 49 है, यहाँ पे कौन सा सुमेलित नहीं है? एक तरफ भाग दिया गया है और विषय मतलब कौन सा इसमें सुमेलित नहीं होगा। तो भाग दो नागरिकता से बिल्कुल सही। भाग एक में क्या है? राज्य गठन ये सब दिया गया है। भाग दो गया नागरिकता। भाग तीन ये मौलिक अधिकार, तो यहाँ पे यही गलत हो जाएगा, मौलिक अधिकार होना चाहिए क्योंकि मौलिक कर्तव्य जो है भाग चार के कौ में है। फिर नीति निर्देशक तत्व तो भाग चार में और भाग पंद्रह में निर्वाचन है। यहाँ पे आंसर अपना बी होगा। question नंबर फिफ्टी है, वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाने अनिवार्य हैं? तो दो सत्रों के बीच छः माह का अंतर होता है, मतलब उससे अधिक नहीं हो सकता, तो कम से कम दो सत्र तो होना ही चाहिए, यानी वर्ष में दो बार, उससे अधिक हो सकता है। question नंबर 51 है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय कौन सा रिट जारी करता है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण, बंदी प्रत्यक्षीकरण, और ये आपको मिलेगा अनुच्छेद 226 में, अनुच्छेद 226। संपत्ति के अधिकार को किस वर्ष मौलिक अधिकार से हटाया गया था? ये था चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, चौवालीसवां संविधान संशोधन। ए रिवर सूत्र पुस्तक के लेखक कौन है? ए रिवर सूत्र गीता मेहता, ए रिवर सूत्र गीता मेहता, यानी option number C. Amnesty International को किस वर्ष शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था? एमनेस्टी इंटरनेशनल को मिला था 1977 में शांति का नोबेल पुरस्कार। एनिक था, एनिक तो एक कंप्यूटर है, तो क्या हो जाएगा? एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर। एनिक क्या था? एक प्रश्न ये भी आता है कि इनमें से कौन सा प्रथम कंप्यूटर था, तो एनिक होगा, तो उस पर टिक कीजिएगा, काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये। question नंबर 57 है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना की शुरुआत करी? मेजर ध्यानचंद राजस्थान का है, राजस्थान। बीसीसीआई ने खेल इतिहास में पहली बार किस ट्रॉफी के 2020-21 सत्र को रद्द करने का फैसला लिया? रणजी ट्रॉफी को, रणजी ट्रॉफी।
हाल ही में किस राज्य ने विधानसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत को बढ़ाने हेतु वोटबंदी अभियान की शुरुआत करी? वोटबंदी अभियान का शुरुआत किया है केरल ने। केरल। किस भारतीय मुक्केबाज को ए आई बी ए की चैंपियंस एंड वेंटर्स समिति का अध्यक्ष चुना? Mary Kom. Mary Kom, option number C. दस लाख से कम आबादी वाले शहरों में ईज ऑफ लिविंग जो इंडेक्स आया 2020 का, उसमें पहले स्थान पे कौन रहा? शिमला। पहले स्थान पे रहा शिमला, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस देश ने बहुराष्ट्रीय अभ्यास डेजर्ट फ्लैग की मेजबानी की? डेजर्ट फ्लैग जो हुआ यूएई में हुआ, यूनाइटेड अरब एमिराट्स, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा यहाँ पे। और इसमें वायुसेना जो है वो पहली बार भाग लिया था, वायुसेना। रॉबर्ट इरविन ने world life photographer of the year 2020 का पुरस्कार जीत लिया। इस तस्वीर का शीर्षक क्या था? इस, इस तस्वीर का शीर्षक बुश फायर, बुश फायर, यानी ऑप्शन नंबर बी। तीसवा बिहारी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तीसरा बिहारी पुरस्कार दिया गया तीस नंबर का मोहन कृष्ण बोहरा को। मोहन कृष्ण बोहरा, उनका बुक था तस्लीमा संघर्ष और साहित्य, तस्लीमा संघर्ष और साहित्य। चर्चित पुस्तक वाहना मास्टर क्लास, वाहन मास्टर क्लास के लेखक कौन है? Alfredo Covelli, Alfredo Covelli. Question number 65 है, हाल ही में श्री तुर, तुर्लापत्ति कुटुम्बा राव का निधन हो गया, इनका संबंध किससे था? ये थे तमिल पत्रकार, तमिल पत्रकार। किस राज्य सरकार ने पानी और मिट्टी की टेस्टिंग करने के लिए कृषि संजीवनी वैन की शुरुआत करी? कृषि संजीवनी वैन किया है कर्नाटक सरकार ने, कर्नाटक सरकार। दावोस संवाद 2021 का आयोजन किस संस्था के द्वारा किया गया? दावोस संवाद ये किया आ, किसके द्वारा किया गया? विश्व आर्थिक मंच के द्वारा, विश्व आर्थिक मंच, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही था। आर्थिक समीक्षा 2020-21 से संबंधित तथ्य पर विचार, देखिए आर्थिक समीक्षा जरूर देख लीजिएगा, एक से दो प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा, बस दो पेज पढ़ लीजिएगा। तो आर्थिक समीक्षा 2020-21 से संबंधित तथ्य इसमें से कौन सा सही है? तो पहला है कृषि क्षेत्र में वृद्धि 3.4% रहा, जो कि बिल्कुल सही है। राज्य कोषीय धारा तीन दशमलव घाटा जो है तीन दशमलव पाँच परसेंट रहा, ये भी सही है। यहाँ पे ये दोनों सही था, तो ऑप्शन नंबर ए है कि एक और दो दोनों सही है। Question number 69, RBI ने मार्च 2021 में किस bank पर 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगा दिया? स्टेट bank पर, स्टेट bank पर, मतलब ये कुछ जो धारा 10 था उसका जो उल्लंघन किया उसके लिए। हाल ही में किसे दुनिया का सबसे प्रदूषित राजधानी घोषित किया गया? ये है नई दिल्ली, नई दिल्ली, यानी option number C. Question number 71, हाल ही में किस राज्य ने फल उत्पादन को बढ़ाने के लिए फ्रेश फ्रूट मेक मूवमेंट की शुरुआत की है? फ्रेश फ्रूट मेक मूवमेंट, इसका शुरुआत किया है महाराष्ट्र ने, महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही है। महिलाओं के सुरक्षा हेतु किस राज्य सरकार ने अभयम ऐप लॉन्च किया। अभयम ऐप आंध्र प्रदेश का है, आंध्र प्रदेश। question नंबर 73, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो 8 मार्च को मनाया गया, उसका थीम क्या था? उसका थीम था women in leadership and equal future in the COVID nineteen world, यानी option number D, world in leadership and equal future in a COVID nineteen world. हाल ही में दुनिया के सबसे पुराने जानवर का जीवाश्म किस स्थान से या किस राज्य से प्राप्त हुआ? ये मिला है मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश। वर्ष 2020 में F D I foreign direct investment का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश है चीन, और भारत में सबसे अधिक हुआ वो सिंगापुर से हुआ। तो यहाँ पे आंसर होगा आपका चीन होगा, यानी option number C. Padma award 2021 के तहत कितने लोगों को पद्मश्री देने की घोषणा की गई? पद्मश्री दिया गया 102 लोगों को, 102, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है। question नंबर 77 है, प्रतिवर्ष वर्ल्ड स्लीप डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड स्लीप डे 19 मार्च को। 19 याद कर लो अपने लोगों का डे है ये, वर्ल्ड स्लीप डे 19 मार्च। निम्नलिखित में से किस पर ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है? ध्वनि का तारत्व करता है आवृत्ति पर निर्भर, आवृत्ति यानी ऑप्शन नंबर बी। सूरज के चारों ओर घूमने वाले पृथ्वी के लिए कौन सा बल जिम्मेदार होता है? तो यहाँ पे काम करता है गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल। अगर वो तब अभिकेंद्रीय बल भी काम करता है, पर वो ऑप्शन में नहीं था। जब कोई वस्तु पृथ्वी से चंद्रमा पर स्थानांतरित किया जाता है तो द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ता है? द्रव्यमान चेंज होगा, जबकि भार जो होता है ना, भार वो वन बाई सिक्स हो जाता है, लेकिन द्रव्यमान पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रात के समय आवासीय क्षेत्र पर शोर की अनुमति, स्वर कितना होना चाहिए? मतलब रात में हल्ला का जो साउंड है वो कितना होना चाहिए? 45 डेसिबल, 45 decibel, option number A. Question number 82 है, निम्नलिखित में से किसका तरंगदैर्घ्य सबसे कम होता है? सबसे कम तरंगदैर्घ्य होता है गामा किरण का, गामा किरण का, और ये कितना होता है? 10 पर पावर माइनस दस मीटर से लेकर दस पर माइनस सत्रह मीटर तक। आगे आते हैं, question नंबर 83 है, 6 ओम के तीन प्रतिरोध को 6 वोल्ट की सप्लाई के समांतर इस प्रकार से जोड़ा जाता है। तो जब इस टाइप से जोड़ा जाता है ना, तो ये वन बाय are बराबर वन बाय are one तीन है ना, तो one by one by R two plus one by R three हो जाएगा, यानी one by six plus one by six plus one by six, L C M six ही हो जाएगा, ऊपर में one plus one plus one यानी थ्री बाई सिक्स, यानी वन बाई टू ओम हो जाएगा, ठीक ना। यानी टू आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये वोल्ट का कोई ज़रूरत नहीं है, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही है। आवर्त सारणी के वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर विद्युत ऋणात्मकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ये घट जाएगा, विद्युत ऋणात्मकता घट जाएगा ऊपर से नीचे जाने पर। शराब का पीएच मान कितना होता है? शराब का पीएच मान 2.8 होता है, 2.8। कुछ इंपॉर्टेंट जैसे रक्त का पीएच 7.4, दूध का 6.4, शराब का 2.8 अभी पढ़े शराब का, और नींबू का 2.2।
किसे राइट निम्नलिखित में से किस धातु का प्रमुख अयस्क है? किसे राइट होता है? मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम, ऑप्शन नंबर डी। परमाणु परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है? परमाणु क्रमांक 20 जिसका हो उसका ये क्या होगा? तो 2 होना चाहिए, फिर 8, 8 और 2, 2 8 8 2, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन ठोस स्नेहक का उदाहरण है? ठोस स्नेहक तो ग्रेफाइट, ग्रेफाइट यानी ऑप्शन नंबर बी। निम्न विकल्पों में से किसका ज्वलन ताप सबसे कम होता है? सबसे कम ज्वलन ताप मतलब जलाने पे सबसे कम जो है उसमें निकलेगा तो वो पेट्रोल का होता है। सबसे अधिक यहाँ पे लकड़ी है, कागज़ है, प्लास्टिक है, अच्छा ये अलग चीज़ है, माफ़ कीजिएगा। ज्वलन ताप होता है सबसे कम टेम्परेचर पर जलना शुरू कर जाए तो वो होता है पेट्रोल। और सबसे अधिक वो होता है कैलोरीफिक वैल्यू, जिसको हम कहते हैं कि आ, कितना वैल्यू देता है जलने के बाद, ठीक है ना, तो वो अलग चीज़ हुआ, ये ज्वलन ताप है। निम्नलिखित में से कौन जड़ का उदाहरण नहीं है? मतलब उसमें जड़ नहीं हम लोग खाते हैं, हम लोग खाते हैं तना, तो वो होता है आलू। आलू का हम लोग क्या खाते हैं? तना खाते हैं, जबकि गाजर मूली ये सब होता है जड़। टिक्का रोग का संबंध किससे है? टिक्का रोग होता है मूंगफली में, मूंगफली। question नंबर 92 है, जीवाणु जीवाणु कोशिका में गुणसूत्र कणिका की संख्या कितनी होती है? जीवाणु वाले में होता है कुछ नहीं, जीरो, शून्य। निम्नलिखित में से question नंबर 93, निम्नलिखित में से किस कोशिकाओं के द्वारा इंसुलिन का रिसाव होता है? तो बीटा कोशिका, बीटा कोशिका। आगे प्रश्न पे आते हैं, कुछ ही प्रश्न बचा हुआ है, हल्ला शुरू हो गया चुनाव के चलते। मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि कौन सी होती है? फीमर होता है, यानी उरु अस्थि, उरु अस्थि। निम्नलिखित में से कौन एक प्रकार का रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है? रेशेदार प्रोटीन होता है केरेटीन, केरे, केरेटीन, यानी ऑप्शन नंबर सी सही है। अब यहाँ से मैथ के तीन चार प्रश्न है, दिया गया है इतना, किस छोटी सी छोटी संख्या से गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल जो होगा वो पूर्ण घन होगा। तो इसके लिए आपको 3087 का इस प्रकार से आपको फैक्टर करना पड़ेगा, गुणनखंड करना होगा। तो पहले थ्री से लगाते हैं, तो ये वन जीरो और ये फिर टू और नाइन, इतना से हो गया। फिर आपका लग जाएगा ये थ्री से, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन फोर थ्री, तो अब सेवन का होता है क्यों तो पता ही है, तो सेवेंथ हो गया। इसमें एक और थ्री लगा देंगे तो ये थ्री का भी हो जाएगा, यानी आंसर अपना हो जाएगा ये। अब ये प्रश्न है कि यदि a plus one by B is equal to one है, b plus one by C is equal to one है, तो c plus one by A is equal to क्या होगा, ठीक है ना। तो ऐसे इक्वेशन में आप ये कर सकते हो कि इसको इक्वल टू करो, जैसे कि a plus one by B is equal to one है, तो आप कह सकते हो कि बी ले लो इधर, a b plus one is equal to one, यानी ए बी प्लस वन बराबर बी, तो बी का वैल्यू यहाँ से निकल जाएगा। फिर आगे पुट करोगे तो ऐसे करके निकालोगे, इसका आंसर यहाँ पे आपको टू निकलेगा कट कुट के।
एक दुकानदार दो कुर्सी में से प्रत्येक को चार सौ रुपया में बेचा, एक कुर्सी पर उसने बीस परसेंट का लाभ और दूसरे पे बीस परसेंट का हानि किया, तो सौदे में कितना परसेंट का हानि? डायरेक्ट अगर बीस बीस वाला हो तो आप मतलब वैसे अगर एक लाभ एक हानि है तो आपको डायरेक्ट चार परसेंट का हानि होता है, तो आप बीस प्लस माइनस करोगे क्योंकि एक हानि भी है, बीस फिर प्लस माइनस बीस गुने बीस बटे हंड्रेड करोगे, ये तो जीरो ही हो जाएगा, और यहाँ पे मतलब नीचे हंड्रेड भी है ना तो जीरो जीरो कट जाएगा, चार परसेंट का हानि होता है ऐसे question में। question नंबर नाइन्टी नाइन है, किसी धनराशि पर एक निश्चित दर से दो वर्ष के साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज क्रमशः इतना और इतना दिया गया धनराशि, तो अब डिफरेंस निकाल, डिफरेंस चालीस है और डिफरेंस बराबर फॉर्मूला होता है, रुक जाओ, आर इसमें नहीं दिया गया है, धनराशि निकालना है तो ये थोड़ा अलग है। आप इसको एक question पे भी बना सकते हो, जैसे कि एक होता है डी बराबर पी इंटू आर इसका स्क्वायर, ठीक ना, और डी यहाँ पे चालीस हो जाएगा, पी का वैल्यू गैप रहेगा और आर का वैल्यू गैप रहेगा, और फिर अलग अलग P multiply R multiply T by hundred करोगे तो वहाँ भी पी आर करके इक्वेशन निकलेगा, दो इक्वेशन करके आप सॉल्व करोगे, आंसर इसका था फोर थाउजेंड। तो देखिएगा बना के, नहीं बने तो बताइएगा, हम सब सेट का बना देंगे, फिर एक बन जाना चाहिए हालांकि। और एग्जाम में भी अधिक टेंशन नहीं लेना है, जैसे चार प्रश्न होंगे ना पाँच प्रश्न, तो संभवतः चार आपके बन जाएंगे, एक नहीं बनेगा, ऐसा होता है एग्जाम में, लेकिन मैथ आपका अच्छा है तो बन भी जाएगा वो। हंड्रेड नंबर question है, एक शंकु तथा एक गोले की एक त्रिज्या और आयतन समान है, गोले का और शंकु का, ठीक है ना, तो गोले का व्यास और शंकु की ऊंचाई का अनुपात क्या होगा? तो शंकु का आयतन कितना होता है, one by three pi R square H होता है, और वहीं गोले का जो होता है वो four by three pi R cube होता है। तो यहाँ पे त्रिज्या जो है वो समान दिया गया है, तो आर स्क्वायर are के साथ कट जाएगा, आर बचेगा यहाँ पे, पाई पाई कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, ठीक है ना। इधर यहाँ पे एच बच रहा है, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, R by H equal to one by four, तो फोर is to one का रेशियो आ जाएगा, वन बाई फोर नहीं, ये व्यास था ना, तो टू बाई फोर हो जाएगा, यानी वन बाई टू हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। टोटल हंड्रेड प्रश्न थे, मैथ के हमको दो प्रश्न थोड़े हार्ड लगे, जीके का भी कुछ प्रश्न हार्ड था और हालांकि ठीक ठाक था। तो अगर आप इसमें सत्तर से पचहत्तर की स्कोर कर पा रहे हो तो ठीक ठाक है आपका तैयारी, ठीक है ना। तो आप कितना स्कोर कर पाए ईमानदारी से लिखना है, वैसा नहीं कि मैंने कहा सत्तर तो आप सत्तर ही लिख दो, तो ईमानदारी से बताना। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और अभी हम कंप्लीट कर रहे हैं bihar daroga के लिए eduteria का प्रैक्टिस सेट daroga का। ये आपका प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव है। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कितना आप स्कोर कर पाते हैं वो भी ज़रूर लिखिएगा। पहला प्रश्न है, निम्न में से किसे विधि के समक्ष समानता से छूट प्रदान की गई है? विधि के समक्ष समानता से छूट राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों को है। ये आपको अनुच्छेद तीन सौ इकसठ में मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों सही है।
वाक एवं अभिव्यक्ति यानी बोलने की स्वतंत्रता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन शामिल है? बोलने की अभिव्यक्ति आर्टिकल 19 में आता है ये। तो प्रेस की स्वतंत्रता बिल्कुल सही है। प्रदर्शन एवं विरोध का अधिकार, प्रदर्शन और विरोध का अधिकार बिल्कुल, लेकिन हिंसा नहीं होना चाहिए। चुप रहने की स्वतंत्रता, चुप तो आप हमेशा रह सकते हो। हड़ताल का अधिकार नहीं, हड़ताल नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे ये तीनों जो है अनुच्छेद 19 के अंतर्गत अभिव्यक्ति की आज़ादी है, यानी एक, दो और तीन। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका सही है। question नंबर थ्री, संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि राज्य न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करता है? जो राज्य की न्यायपालिका है कार्यपालिका से पृथक है, पर यह किस अनुच्छेद में आता है? अनुच्छेद 50 में आता है, आर्टिकल 50, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ आपका सी सही होगा। भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण कौन करता है? राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत यानी राष्ट्रपति जब तक चाहेगा तब तक वो अपने पद पर रह सकता है। ये आपका राज्यपाल है। यहाँ पे राज्यपाल, साथ ही और भी कुछ पोस्ट हैं जैसे कि संघ के मंत्री और मुख्यतः महान्यायवादी जो है वो भी। तो यहाँ पे राज्यपाल आपका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। भारत की संसद निम्नलिखित में से किससे मिलकर बनती है? संसद किससे मिलकर बनता है? तो लोकसभा, राज्यसभा और फिर आ जाता है आपका राष्ट्रपति। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, यानी ऑप्शन नंबर ए मतलब वन टू थ्री सब सही है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही होगा। संविधान सभा के मूल अधिकार अल्पसंख्यकों एवं जनजातियों तथा बहिष्कृत प्रभावित क्षेत्रों के लिए परामर्शदाता समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसके लिए Sardar Vallabh Bhai Patel, Sardar Patel. Option number C आपका सही होगा। संविधान सभा के प्रारूप समिति, वन मिनट, संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? प्रारूप समिति में कुल सात सदस्य थे, एक इसमें अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर थे और छह अन्य थे। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही होगा, सात सदस्य। question नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रस्तावना के संदर्भ में सही है? प्रस्तावना के बारे में यहाँ पे कौन सा कथन सही है? पहला दिया गया कि प्रस्तावना संविधान का भाग है, बिल्कुल सही है, प्रस्तावना संविधान का भाग है। प्रस्तावना को संशोधित नहीं कर सकते, नहीं कर सकते हैं क्योंकि बयालीसवां सॉरी चौवालीसवां संविधान संशोधन जो है प्रस्तावना सही है, तो ओनली यहाँ पे एक सही है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। question नंबर नाइन, देश के, देश के शासन में मूलभूत है और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा, यह निम्नलिखित में से किसके संबंध में कहा गया है? ये होगा राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ये राज्य के कल्याणकारी अवधारणा के लिए लिखा गया है, मतलब, और ये आयरलैंड से लिया गया भाग चार में, आर्टिकल छत्तीस से लेकर इक्यावन तक। इक्यावन के ए में यानी इक्यावन के क में मौलिक कर्तव्य है, बयालीसवां संविधान संशोधन से उसको ऐड किया गया उन्नीस सौ छिहत्तर में, उसको नहीं भूलिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
question नंबर टेन, केंद्र राज्य संबंध के अध्ययन के लिए सरकरिया आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? सरकरिया आयोग का संबंध किससे है? केंद्र राज्य संबंध के बारे में है। और ये कब गठित किया गया था? उन्नीस सौ तिरासी में। उन्नीस सौ तिरासी, ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही है। क्षेत्रीय परिषदों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? क्षेत्रीय परिषद के बारे में, तो क्षेत्रीय परिषद संवैधानिक निकाय नहीं। जैसे क्षेत्रीय परिषद हुआ या फिर जो नीति आयोग हुआ यानी प्लानिंग कमीशन, ये सब संवैधानिक निकाय नहीं है। इसका गठन राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के आधार पर किया गया था, ये आपका सही है। यानी ऑप्शन नंबर बी सही होगा कि केवल दो यहाँ आपका सही है। ये डेट थोड़ा याद रखिएगा कि जो ये उन्नीस सौ छप्पन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें केंद्र राज्य पुनर्गठन जो अधिनियम है वो स्थापित किया गया था। आगे question नंबर ट्वेल्व है, निम्न सॉरी किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा यह प्रस्तावित या प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा केवल मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश प्राप्त होने पर ही कर सकती है? यह था चौवालीसवां संविधान संशोधन। चौवालीसवां संविधान संशोधन। भारतीय संविधान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया की संकल्पना किस देश के संविधान से लिया गया है? ये लिया गया है जापान से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। भारतीय संविधान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया की संकल्पना किस देश के संविधान से लिया गया? जापान से लिया गया है। ब्रिटेन से संसदीय व्यवस्था लिए है, अमेरिका से मौलिक कर्तव्य, सॉरी मौलिक कर्तव्य नहीं, मौलिक अधिकार। मौलिक कर्तव्य हमने रूस से लिया है, रूस से। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है? अनुच्छेद 148 है ये, आर्टिकल 148, यानी ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता? तृतीय में आता है आपका सेवा क्षेत्र, ठीक ना। तो बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, ये सब सेवा ही है। तो आंसर क्या बनेगा? डी। जैसे कि विनिर्माण होता है, खेती होता है, ये सब होता है, तृतीय में नहीं आता। विनिर्माण आपका सेकेंडरी में आता है और जो खेती होता है नेचर से जुड़ा हुआ, वो आपका आ जाता है प्राइमरी में। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया था? आ, ये आपका दिया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना, पांचवी जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर 79 तक चला हुआ था। question नंबर 17 पे आते हैं, मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी के मध्य के संबंधों को दर्शाता है। मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी के मध्य के संबंधों को कौन दर्शाता है? तो फिलिप्स चक्र, फिलिप्स वक्र। मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के मध्य के संबंध को फिलिप्स चक्र दर्शाता है। question नंबर 18, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होती है। मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होती है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। भारत में मुद्रास्फीति के प्रकलन का सबसे प्रचलित माप कौन सा होता है? भारत में मुद्रास्फीति के प्रकलन का सबसे अच्छा जो होता है वो होता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। ये डायरेक्ट प्रश्न आता है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक याद रखिएगा।
question नंबर ट्वेंटी है, निर्धनता का दुष्चक्र की धारणा निम्नलिखित में से किसके द्वारा दिया गया? निर्धनता का दुष्चक्र ये दिया गया रेगरस नक्स के द्वारा, रेगरर नक्स, ऑप्शन नंबर बी। प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है, यानी उसके मॉडलकार कौन थे? ये थे Harrod Domar, Harrod Domar model, पंचवर्षीय योजना फर्स्ट। सेकंड वाले थे महालनोबिस। निम्नलिखित में से कौन सा व्यापक मुद्रा कहलाता है? सबसे अच्छा व्यापक मुद्रा का मतलब यह हुआ जो मतलब हर जगह प्रचलित हो, ठीक ना। तो एम थ्री आता है, एम थ्री, एम वन कम होता है तो एम थ्री अच्छा होता है, एम फोर होता ही नहीं। निम्नलिखित में से कौन मौद्रिक नीति का गुणात्मक उपकरण नहीं है? मौद्रिक नीति का गुणात्मक उपकरण इसमें से खुले बाजार की क्रिया नहीं है, जबकि साख राजनीति, प्रत्यक्ष कार्यवाही और नैतिक दबाव इसके मौद्रिक नीति के अंतर्गत आता है। क्या बताइएगा मौद्रिक नीति जो है कौन जारी करता है? कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आरबीआई का लेखा वर्ष होता है, आरबीआई का लेखा वर्ष एक जुलाई से शुरू होता है, एक जुलाई से इकतीस जून तक, एक जुलाई से इकतीस जून, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है। आरबीआई का भी कौन है? शक्तिकांत दास है। यदि प्राथमिक घाटे में ब्याज भुगतान को सम्मिलित कर लिया जाए तो निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा? प्राथमिक घाटे में अगर ब्याज भुगतान को ऐड कर दिया जाए तो ये होता है राज्यकोषीय घाटा। राजकोषीय घाटा बराबर ही होता है कि प्राथमिक घाटा प्लस जो आपने ब्याज भुगतान किया तो वो हो गया राजकोषीय घाटा। निम्नलिखित में से भारत में किस समूह की चट्टानें धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है? धात्विक खनिज धारवाड़ समूह, धारवाड़ समूह, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका सही था। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी एक यहाँ पे गलत है। पहला केंद्रमुख, ये लौह अयस्क, केंद्रमुख लौह अयस्क के लिए फेमस है, कोलार सोना के लिए, कोडरमा, कोडरमा मिलेगा आपको अवरक, आंध्र प्रदेश में अवरक। जवार, जावर सीसा और जस्ता के लिए। आंसर यहाँ पे सी होगा क्योंकि वो गलत था। question नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य होगा राजस्थान, राजस्थान, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही होगा। question नंबर 29, अब यहाँ पे है कि असम राज्य की राजधानी, असम की राजधानी है दिसपुर। तो यहाँ पे आंसर बनेगा। देखिए ऐसे प्रश्न आते हैं एग्जाम में, गलती नहीं कीजिएगा, ये सब प्रश्न दिक्कत कर देगा। निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है? प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा हमबोल्ट है, हमबोल्ट। जबकि फॉकलैंड, बेंगुएला, लेब्राडोर ये सब गर्म जलधारा हुआ। निम्नलिखित में से कौन देश स्थलबद्ध है, यानी लैंडलॉक कंट्री इसमें से कौन सा है? स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न। निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालय के पूर्वी नदी नहीं है? हिमालय की पूर्वी नदी इसमें से कौन सा नहीं है? तो पहला सिंधु, ये तो है ही।
सिंधु, देखिए नदी ऐसा है ना, तो पूरब इस साइड से हुआ और पश्चिम इस साइड से हुआ, तो पूर्वी नदी नहीं है, तो सिंधु इधर है, सतलज भी इधर है, ब्रह्मपुत्र इस साइड से आती है, इस साइड से नहीं, नहीं यहाँ ऐसे है, इसी साइड से आती है, तो ये तीनों नहीं है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, समझ गया ना बात को। इधर जो जाता ना वो होता, तो यहाँ पे तीनों जो है वो पूरब के साइड में ही बहती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस महासागर से होकर, मैंने क्या कहा, पूरब की तरफ बहती है, ये पूरब की तरफ नहीं बहती है इस साइड, क्योंकि पूरब इधर हुआ, पश्चिम इधर हुआ, आ, उत्तर ऊपर हुआ, दक्षिण नीचे हुआ। question नंबर थर्टी थ्री है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस महासागर से होकर गुजरती है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा प्रशांत महासागर से होकर गुजरेगा, प्रशांत महासागर से। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? कर्क रेखा तो ये ब्राज़ील से नहीं गुजरेगा, ब्राज़ील से होकर भूमध्य रेखा गुजरती है, जबकि बहामास, लीबिया, यूएस, यूएई इससे होकर कर्क रेखा गुजरेगी। भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, पता हो तो नाम लिख दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। इनमें से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं गिरती? अरब सागर यानी इस साइड इसमें से कौन सी नदी जो है वो नहीं गिरती है? तो गोदावरी नहीं गिरेगी, गोदावरी यहाँ पे नीचे में बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है? पूरे भारत का सबसे छोटा जिला होगा माही। माही ये आपको मिलेगा पुदुचेरी में, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका सही है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य तीन देशों के साथ सीमा रेखा नहीं बनाता? तीन देशों के साथ सीमा रेखा कौन सा नहीं बनाता? तो मिजोरम हो जाएगा, क्योंकि ये ओनली मिजोरम त्रिपुरा, ठीक ना, तो ये ओनली म्यांमार के साथ यानी तो वेस्ट बंगाल के साथ, दोनों में से किसी एक के साथ बनाता है, तो ये हो जाएगा। जबकि अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, पश्चिम बंगाल ये सब तीन देश के साथ बॉर्डर शेयर करता है। देखिए इस टाइप के प्रश्न हंड्रेड परसेंट एक आता ही है, तो मैप को एक बार सही से देख लीजिएगा। question नंबर थर्टी एट, प्रति चक्रवात की विशेषता होती है। प्रति चक्रवात की विशेषता होता है क्या? वो वहाँ पे स्वच्छ आसमान हो जाएगा, स्वच्छ आसमान। ऑप्शन नंबर डी विशेषता बता रहा है। लाइकेन सबसे अच्छा सूचक होता है, लाइकेन अच्छा सूचक होता है वायु प्रदूषण का, वायु प्रदूषण का। लाइकेन, प्रश्न ये भी आएगा, वायु प्रदूषण का सबसे अच्छा सूचक जो होता है लाइकेन होता है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में, सत्रह सौ सत्तावन में तेईस जून को, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। इसमें बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था, सिराजुद्दौला हार गया था। सहायक संधि करने वाला प्रथम भारतीय राज्य कौन था? सहायक संधि करने वाला था हैदराबाद, हैदराबाद। आगे प्रश्न है, भारत में नागरिक सेवा का जनक किसे माना जाता है? नागरिक सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस अस्थायी बंदोबस्ती का जनक। महालवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था किसने लागू किया था? महालवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था ये लागू किया गया था मैकेंजी के द्वारा, कर्नल मैकेंजी।
हॉल्ट मैकेंजी है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही है। किताब उल हिंद की रचना किसने की थी? किताब उल हिंद इसके रचनाकार थे अल बरूनी, अल बरूनी। निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के समकालीन था? सिकंदर के समकालीन यहाँ पे घनानंद हो जाएंगे, घनानंद सिकंदर के समकालीन, ऑप्शन नंबर डी। अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहते थे? अष्ट दिग्गज कृष्णदेव राय के दरबार में, कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे अष्ट दिग्गज। विजयनगर राज, और विजयनगर याद रखिएगा कर्नाटक का इकतीसवां जिला बना। पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण कहाँ से प्राप्त होता है? सती होने का प्रमाण मिला भानुगुप्त के एरन अभिलेख से, भानुगुप्त के एरन अभिलेख से, यानी option number B. Question number 48 है, किस युद्ध के पश्चात बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी? गाजी का उपाधि खानवा युद्ध के बाद, यानी ऑप्शन नंबर बी। खानवा का युद्ध हुआ कब था? 1527 में, 1527। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किस गवर्नर जनरल के काल में पारित हुआ था? भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम ये हुआ था लॉर्ड कर्जन के टाइम में, लॉर्ड कर्जन 1904 में, 1904, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका सही था। किस बौद्ध संगति के दौरान अभिधम्म पिटक की रचना की गई थी? अभिधम्म पिटक की रचना की गई थी तृतीय बौद्ध संगति के टाइम, तृतीय बौद्ध संगति जो कि दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था, दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में। निम्नलिखित घटनाओं में से सही कालक्रम लगाना है, मतलब कौन पहले हुआ था कौन किया, तो सबका डेट लिख लेते हैं। क्रिप्स मिशन कब हुआ था? 1940 में, क्रिप्स मिशन 1940। अगस्त, सॉरी अगस्त प्रस्ताव हुआ था 1940 में, अगस्त प्रस्ताव 1940। क्रिप्स हुआ था 1942 में, भारत छोड़ो जब हुआ था 1942। भारत छोड़ो आंदोलन ये भी 1942, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था अगस्त में, अगस्त। और क्रिप्स मिशन जो हुआ था ये हुआ था मार्च में, मार्च। अगस्त प्रस्ताव नाम से क्लियर है, अगस्त में हुआ, अगस्त। और व्यक्तिगत सत्याग्रह जो था वो भी उन्नीस सौ इसी में हुआ था, चालीस में ही हुआ था, उन्नीस सौ चालीस में, ठीक ना। तो ये किस महीने में हुआ था? अक्टूबर में हुआ था, मतलब अगस्त प्रस्ताव के बाद अक्टूबर। तो एक लाइन से लगाना है तो पहले तो आपका दो हो जाएगा, फिर ये होगा, उसके बाद मार्च वाला, फिर उसके बाद ये, तो आसानी से टिक कर सकते हैं। question नंबर 52, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने इक्ता प्रणाली की शुरुआत करी? इक्ता प्रणाली क्या था? इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश, यानी ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ था? चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ था ये थे John Lawrence, John Lawrence, option number D. निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने अकाल तख्त की स्थापना की थी? अकाल तख्त गुरु हरगोविंद सिंह, गुरु हरगोविंद, यानी ऑप्शन नंबर डी। अकाल तख्त मतलब था ईश्वर का सिंहासन।
जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से किसने इस्तीफा दे दिया था? ये थे शंकरन नायर। शंकरन नायर यानी ऑप्शन नंबर सी 1919 में हुआ था, तेरह तारीख को जलियांवाला बाग हत्याकांड। question नंबर 56 है, प्रथम दिल्ली दरबार का आयोजन किस गवर्नर जनरल के काल में किया गया था? प्रथम दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था लॉर्ड लिटन के टाइम में। लॉर्ड लिटन। शक्ति का बीमीय सूत्र क्या होता है? M L two T minus three, M L two, M L two T minus three. Option number C यहाँ सही होगा। One minute, M L T T minus two, ये तो हो गया याद। निम्नलिखित में से किस रंग के प्रकाश का पौधे द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? निम्नलिखित में से किस रंग के प्रकाश का पौधे द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो नीला और लाल, नीला और लाल, अधिक नीला फिर लाल। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। गन मेटल किसका बना होता है? गन मेटल में होता है कॉपर, सीयूथ होता है ये सिलिकॉन, और फिर जिरन जिंक। ऑप्शन नंबर ए सही है। सबसे अधिक इसमें कॉपर ही होता है 88%। चश्मे का लेंस किस कांच से बनाए जाते हैं? चश्मे का लेंस क्रुक्स कांच से, क्रुक्स कांच। Option number C. नेत्रदान में कौन सा भाग होता है? दान तो cornea, cornea, option number C. निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? यहाँ पे एक क्या होगा, गलत होगा और तीन सही है। तो पहला, तापमान के बढ़ने से ध्वनि का वेग बढ़ जाता है, बिल्कुल सही है। वायु में ध्वनि का वेग दाब पर निर्भर नहीं करता, बिल्कुल प्रेशर पे दाब पे इंपैक्ट नहीं पड़ता, तो ये भी सही है। आर्द्रता के बढ़ने से वायु में ध्वनि का वेग कम हो नहीं, आर्द्रता बढ़ेगा तो लिक्विडिटी बढ़ जाएगा और इसके कारण वो बढ़ जाता है, कम नहीं होता बढ़ जाएगा, तो यही आपका गलत है। आयाम और आवृत्ति के परिवर्तन से वायु में ध्वनि का वेग परिवर्तित नहीं होता, कहीं भी नहीं होता अगर आयाम आवृत्ति चेंज हो तो, तो सही है ये भी। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने की युक्ति क्या कहलाती है? रेक्टिफायर, रेक्टिफायर यानी ऑप्शन नंबर बी। जब बर्फ पिघलता है, अगर बर्फ पिघल जाएगा तो उसका आयतन क्या होता है? कम होता है, आयतन कम होता है, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी, आयतन घटता है। और अगर बर्फ बनाएंगे तो बढ़ेगा, क्योंकि अगर आप बोतल में पानी भर के बर्फ बनाओ तो देखो फैल जाता है वो। आगे है सल्वेनाइट निम्नलिखित में से किसका अयस्क है? सल्वेनाइट होता है सोना का, सोना का अयस्क है सल्वेनाइट, और कैल्वेनाइट भी होता है, सल्वेनाइट और कैल्वेनाइट। आगे question नंबर 66 है कि सुमेलित करना है, तो लाइपेज, लाइपेज ये वसा विघटन का एंजाइम है, लाइपेज। ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन प्रोटीन का पाचन करता है। एमाइलेज, एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का पाचन करेगा एमाइलेज, और इरेप्सिन पॉलीपेप्टाइन को अमीनो एसिड में बदलता है। question नंबर 67, किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में खाद्य वनस्पति तेल वसा में परिवर्तित किए जाते हैं? किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में खाद्य वनस्पति तेल वसा में परिवर्तित किए जाते हैं? तो ये हो जाएगा nickel, nickel, option number B यहाँ सही है। अर्जुन पुरस्कार 2020 से सम्मानित मनीष नरवाल का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? मनीष नरवाल है पैराशूटिंग से, पैराशूटिंग, ऑप्शन नंबर सी। अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2020 निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया गया?
ये है धर्म संतु, धर्म संतु, एन एस धर्म संतु। तेरहवें इंडियन प्रीमियर लीग 2020 में किसे मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का पुरस्कार मिला? तेरहवें इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल 2020 में मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर कौन रहे? आर्चर रहे, जेफ्रा आर्चर, हाँ, जेफ्रा, जोफ्रा आर्चर। चौदहवां विश्व कप क्रिकेट किस देश में आयोजित किया जाएगा? चौदहवां विश्व कप क्रिकेट होगा दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका। चौदहवां दो हज़ार सत्ताईस में होगा ये। स्पिरिट ऑफ क्रिकेट के लेखक कौन है? Spirit of cricket Steve Waugh, Steve Waugh, spirit of cricket. नवंबर 2020 में शंघाई सहयोग संगठन का बीसवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया गया? रूस की अध्यक्षता में, रूस। किस वर्ष तक भारत से पूर्ण रूप से मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? पूर्ण रूप से मलेरिया उन्मूलन करेगा 2030 तक। चीन हो गया मलेरिया मुक्त और भारत में गोवा भी। अक्टूबर 2020 में निम्नलिखित में से कौन युद्ध सेवा मेडल पाने वाली भारत की पहली महिला बन गई? Very important, Minty Agarwal, Minty Agarwal. French Open 2020 में महिला एकल खिताब के उपविजेता कौन है? फ्रेंच ओपन 2020 में महिला एकल खिताब के उपविजेता कौन है? सोफिया केनिन, सोफिया केनिन, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका सही होगा। और पुरुष में राफेल नडाल, राफेल नडाल, और उन्होंने हराया नोवाक जोकोविच को। एशिया पावर इंडेक्स 2020 में किस देश को पहला स्थान प्राप्त हुआ? अमेरिका को, अमेरिका। भारत का स्थान इसमें चौथा था, फोर्थ नंबर पे। जियो बाइडन अमेरिका के कैमे नंबर के राष्ट्रपति बने हैं छियालीसवें, जियो बाइडन छियालीसवें। थर्टी एट नंबर का आसियान शिखर सम्मेलन किस देश में प्रस्तावित है? ये होगा ब्रुनेई, जिसकी राजधानी है बंदर सेरी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार के संदर्भ में सत्य नहीं है, यानी वो गलत है? तो पहला यहाँ पे दिया गया है कि अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रदान किया गया, तो ये तो यहाँ पे सही हो जाएगा। इलिनार अंगस्ट्रम अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2009 में पाने वाली पहली महिला थी, ये भी सही है। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2020 संयुक्त रूप से दो ब्रिटिश अर्थशास्त्री पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट वी विल्सन को प्रदान किया गया, ये यहाँ पे गलत है, ये ब्रिटेन के नहीं थे, ये थे अमेरिका के। तो गुलामी का परिभाषा चेंज किए हुए थे, तो यहाँ पे ये गलत है, ब्रिटेन से नहीं होगा, अमेरिका होगा। दो सही था, एक और दो सही था यहाँ पे। आगे question नंबर 81 है, किस मंत्रालय के द्वारा एसएम पोर्टल की शुरुआत की गई? एसएम पोर्टल की शुरुआत किसने किया? कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। आंध्र प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है? Vishwabhushan Harichandan, Vishwabhushan Harichandan. Question number 83, Bharat सरकार के वर्तमान मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? भारत सरकार के वर्तमान मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? के विजय राघवन, के विजय राघवन। देखिए अन्य सबका नाम जो है वो SPEEDY चल ही रहा है, तो वहाँ से जरूर देख लीजिएगा। एशिया, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन के महासचिव कौन है? ये हैं बीराकून, इनका नाम है इसाला रूबन बीराकून, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन के।
नवंबर 2020 में भारत ने खगोल विज्ञान में वैज्ञानिकों और तकनीकी सहयोग विकास करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो भारत के है स्पेन के साथ। स्पेन जिसकी राजधानी मैड्रिड। दिसंबर 2020 में बुरेवी चक्रवात से कौन सा राज्य प्रभावित हुआ? बुरेवी आया था तमिलनाडु में, तमिलनाडु अरब सागर में, माफ़ कीजिएगा तमिलनाडु बे ऑफ बंगाल में। दिसंबर 2020 में आदि महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? आदि महोत्सव हुआ था मध्य प्रदेश में, Madhya Pradesh, option number C. वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कौन सा रहा? भारत रहा तिरपनवे नंबर पर, 53, और पहले स्थान पर रहा नॉर्वे जिसकी राजधानी है ओस्लो, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो। आगे है कपिला अभियान। कपिला अभियान का संबंध किस मंत्रालय से है? कपिला अभियान है शिक्षा मंत्रालय से, शिक्षा मंत्रालय। हाल ही में किस राज्य के सूर्य सरोवर झील को रामसर स्थल का दर्जा दिया गया? यह उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश सूर्य सरोवर झील। भारत में 46 रामसर साइट है। सहयोग काजीन सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के मध्य होता है? तो आ, संयोग काजीन होता है भारत और जापान के साथ, भारत करता है जापान के साथ। किस राज्य की प्रसिद्ध मिर्च डल्ले खुरसानी को भौगोलिक संकेत का दर्जा प्राप्त हुआ? डल्ले खुरसानी, यह है सिक्किम का, सिक्किम, ऑप्शन नंबर बी। एक विज्ञापन कंपनी किसी मोहल्ले के प्रत्येक मकान में उतने उत्पादन पेश करती है जितने उस मोहल्ले में मकान है। अच्छा, मैथ का प्रश्न है। फिर भी उसके पास पाँच उत्पादन बच जाता है। यदि मोहल्ले में कुल पच्चीस मकान है तो कुल उत्पादन कितने हैं? तो पच्चीस मकान है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि जितने उस मोहल्ले में मकान है, वन मिनट, विज्ञापन कंपनी मोहल्ले में प्रत्येक मकान में उतने ही, जितना मकान है उतना पेश करता है। तो इसके लिए पच्चीस को पच्चीस से मल्टीप्लाई कर लो तो छः सौ पच्चीस हो जाएगा, और उसमें ये पाँच उत्पादन बच गया तो पाँच जोड़ दो यानी छः सौ तीस। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही हो जाएगा। तो अब सारे मैथ के प्रश्न देख लेते हैं। हम्म। एक भवन निर्माता पच्चीस सौ पचास उधार लिया और उसे चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्षों के अंतराल से दो बराबर की वार्षिक किस्तों में लौटाने थे, तब प्रत्येक किस्त में कितने रुपये होंगे? एक बार फिर से पढ़ते हैं। एक भवन निर्माता ने पच्चीस सौ पचास उधार लिया और चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्षों के अंतराल से दो बराबर की वार्षिक किस्त में लौटाने थे, तो प्रत्येक किस्त में कितने रुपये होंगे? तो यहाँ पे तो डायरेक्ट एक सौ, मतलब ये जो है ना एक सौ चार बाय हंड्रेड, तो ये तो इतना रेट इंक्रीज हुआ दो वर्ष में, आप ये ऐसे कर सकते हो, ठीक है ना। और कितना किस्त है तो ये कर लो एक्स बाय एक सौ चार बट्टे हंड्रेड का स्क्वायर प्लस एक्स बाय एक सौ चार बट्टे हंड्रेड का स्क्वायर और इज इक्वल टू पच्चीस पचास। ऐसे करोगे तो एक्स का वैल्यू निकल जाएगा तेरह सौ बावन रुपया, तो वो आपका आंसर हो जाएगा।
एक त्रिभुज की भुजाएं दिया गया है अनुपात में और उसका परिमाप जो है वो इतना है, तदनुसार सबसे लंबी और सबसे छोटी भुजा की लंबाई का अंतर। देखो जब ये इसमें दिया गया है तो एलसीएम निकालेंगे, चार छः आठ का तो चौबीस हो जाएगा, तो चौबीस को छः से ये छः हो जाएगा, यहाँ पे चार से हो जाएगा और यहाँ पे तीन से हो जाएगा, ये हो गया। परिमाप है तो सब में एक्स लगा के इजकल टू नाइन्टी वन रखेंगे, ऐड करेंगे thirteen x is equal to ninety one, x is equal to हो गया सेवन। ओके, तो डिफरेंस बड़े और छोटे का यानी सिक्स और ये थ्री का डिफरेंस थ्री हो गया, तो उसको थ्री से यानी ट्वेंटी वन आपका आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका सही होगा, नाइन्टी फाइव का डी। question नंबर नाइन्टी सिक्स देख लीजिए। एक व्यक्ति ने दो सौ पचास पुस्तक बेची और उस पर पचास पुस्तक के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त हुआ, तदनुसार लाभ का प्रतिशत कितना होगा। ऐसे प्रश्न में आसान होता है कि पहले लाभ मल्टीप्लाई हंड्रेड और नीचे में मतलब ये जो डिफरेंस होगा ना दो सौ माइनस पचास यानी दो सौ, सोल्व कर लीजिए, जीरो जीरो कट जाएगा, ये पच्चीस से कट जाएगा, यानी हाँ पच्चीस, तो पच्चीस परसेंट, ऑप्शन नंबर डी। ये एक तरीका, ट्रिक होता है, मतलब नीचे में डिफरेंस कर दो तो आंसर आ जाता है आपका। question नंबर नाइन्टी सेवन है, तीन दोस्त क्रम से पंद्रह सौ, अठारह सौ और इक्कीस सौ भिन्न भिन्न समय के लिए निवेश करते हैं, कुल प्राप्तांक बराबर में बांटा गया, तो समय का अनुपात बताना है आपको। सबको बराबर पैसा मिला है, ठीक ना, जो बांटा गया तो, तो ऐसे वाले में क्या कीजिएगा ना, लास्ट वाला जीरो सब में हटा दीजिएगा। ओके, अब देखिए पंद्रह, यहाँ पे अठारह और यहाँ पे इक्कीस, कुछ और हटा सकते, तीन हटा सकते हैं इसमें से, तो पाँच बच जाएगा, यहाँ पे छः बच जाएगा और यहाँ पे सात बच जाएगा। अब क्या कीजिए, इस सब का एलसीएम निकाल लीजिए, जैसे फाइव सिक्स सेवन का एलसीएम निकालेंगे तो डायरेक्ट मल्टीपल होगा और कुछ होगा नहीं। या फिर ये भी कर सकते हैं कि जैसे सात छः तो ये हो गया यहाँ पे बयालीस, पाँच सात पैंतीस और छः पाँच तीस, यानी ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बराबर करना होता है इसलिए ऐसा हुआ। हाँ, अनसिसियन किस देश की राजधानी है? असंसियन ये राजधानी है पराग्वे की, पराग्वे। question नंबर 99 है, मुखोटा नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? मुखोटा नृत्य ये अरुणाचल प्रदेश का, अरुणाचल प्रदेश। राइडर कप किस खेल से संबंधित है? राइडर कप हो जाएगा गोल्फ से, गोल्फ। तो कुल हंड्रेड प्रश्न किए मैंने कंप्लीट। question का स्तर ठीक ठाक था, अगर आप इसमें पैंसठ से सत्तर के बीच में स्कोर कर पा रहे हो तो एक एवरेज हो, ठीक ना। उससे अधिक है तो बहुत अच्छी है, उससे कम है तो फिर बहुत ख़राब है, ठीक ना, क्योंकि साठ महीने एवरेज का है। तो सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, कुछ ख़राब या अच्छा लगा हो तो ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।